Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG Lectures. तो गाइस आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हमारा टॉपिक होने वाला है BEVAE, यानी बहुत सारे बच्चों का डिमांड था कि हम Environmental Studies की बुक पढ़ना चाहते हैं, पेपर क्लोज है हमारा, इसलिए आज हमने BEVAE-181 सब्जेक्ट कोड जो है आपका उस पर आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो देन गाइज आप देख सकते हैं Unit-1 हमारा जो है पहला टॉपिक रहने वाला है जिसमें हम क्या है अपने एनवायरनमेंट के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा छोटा सा इंट्रोडक्शन। देन उसके बाद आप फॉर मोर अपडेट्स क्या है हमारे चैनल TELEGRAM Channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं एट द रेट बायो लेक्चरर, ठीक है। उस पर जितने भी नोट्स वगैरह जो मैं पढ़ाता हूँ उनके नोट्स वगैरह मैं डाल दिया करता हूँ, तो आप फटाफट जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है, आप जाके TELEGRAM Channel को भी हमारे सब्सक्राइब कीजिए। देन उसके बाद हम आते हैं ऑन द टॉपिक, यानी जो हमारा आज का जो टॉपिक होने वाला है। तो आपको मैं बता दूं ये जो Our Environment है या मैं बोलूँ Environmental Studies है, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा होने वाला है टॉपिक, बहुत ही ज़्यादा बड़ा एंड ब्रॉड है। तो इसको हम थोड़ा सा क्या है एक तरीके से मेन मेन पार्ट को कवर करेंगे अच्छे से। आ, सम आपको मैं क्या है टोटल जो जो मेन मेन पार्ट है उसको आपको मैं अच्छे से समझा दूंगा। बाकी अगर मैं एक बार अगर किसी चीज़ को आ, अगर क्या करता हूँ डिफाइन करता हूँ तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा। अगर मैं दो बार किसी चीज़ को बोलूँ तो आप समझ जाना कि वो ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर्स वगैरह भी हैं, एग्जाम को ये क्या नाम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, वो भी मैं आपको करवा दूंगा जल्द। अभी मैं, मैं मेरे पास आया नहीं है वो क्वेश्चन पेपर, क्योंकि आ, बहुत से बच्चों का क्या ये ऑनलाइन आपको मिलेगा नहीं, है ना। स्टडी मटेरियल में आप जाएंगे तो आपको इसका क्या है क्वेश्चन पेपर वगैरह मिलेगा नहीं, इसलिए बच्चे प्रिपरेशन नहीं कर पाते हैं। और टिक मार्क होता है, ज़्यादा कुछ होता नहीं है इसमें, बट फिर भी हम क्या है एक एक अच्छे से सारी जानकारी को लेकर चले, क्योंकि हमने जिस सब्जेक्ट में एडमिशन लिया है हमें क्या है पढ़ना है, ठीक है। और कोई सी भी सब्जेक्ट हो सबको प्रॉपर वैल्यू देनी है। तो देन जैसा कि आप देख सकते हैं Unit-1 है हमारा Our Environment, यानी हम अपने एनवायरनमेंट के बारे में बारे में पढ़ेंगे कि हमारा जो वातावरण है, है ना, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, पर्यावरण के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए गाइज, इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले आप फटाफट जा सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन बटन प्रेस कर सकते हैं ताकि हमारी videos की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। देन आपको मैं बता दूं हमारा जो ये एनवायरनमेंट है, एनवायरनमेंट वर्ड जो है कहाँ से निकला है। अगर मैं आपको एक फ्रेंच वर्ड है, फ्रेंच वर्ड कौन सा है, तो एनवायरोन। क्या है? एनवायरोन। एनवायरोन का मतलब क्या होता है? तो एनवायरन एनवायरोन का मतलब होता है सराउंडिंग। क्या होता है गाइस? सराउंडिंग, या हमारे आसपास जो भी चीज है, है ना, इन सर्कल है, ये जो हमारे आसपास की जो चीज़ें हैं, अब मेंट को अगर हम ऐड कर दें इसमें, मेंट को ऐड कर दें तो क्या हो जाएगा इसमें, आ, क्या कहते हैं, एक तरीके से एक्शन, एक्शन हो रहा है उनके द्वारा, एक्शनिंग या एक्शन जो भी है, A C T I O T I O N, ठीक है, हाँ, एक्शनिंग यानी जो हमारे आसपास सराउंडिंग में जो एक्शन हो रहा है, जो मूवमेंट हो रहा है, या मैं बोलूँ जो परिवर्तन आ रहा है, चेंजेस आ रहे हैं, है ना, तो उसी चीज़ को हम क्या है इस Environmental Studies में पढ़ते हैं, है, है कि नहीं, कि किस तरीके से हमारे पर्यावरण में बदलाव आ रहा है। और पढ़ाने का बस एक ही मकसद है, मैं आपको बता दूं, जिस तरीके से हमारा जो एनवायरनमेंट है डे टू डे क्या हो रहा है, पॉल्यूट हो रहा है, क्या हो रहा है, Natural Climates आ रही हैं, है? नेचुरल, Natural Climates के शिकार हो रहे हैं हम लगातार। क्या है, कौन-कौन से आपके Natural Climates हैं, तो जैसे कि ड्रॉट हो गया, D R O U G S T, है ना, ड्रॉट हो गया, या मैं बोलूँ फ्लड हो गया, है ना, या फिर आपका अर्थक्वेक हो गया, है ना। तो ये सब किस चीज़ का एक तरीके से हम कहें, ये किस चीज़ का हमें रिजल्ट देखने को मिल रहा है, ये हमारे जो क्लाइमेट में जो चेंजेस आ रहे हैं, हमारे एनवायरनमेंट में जो हम क्या है एक लगातार हम बदलाव किए जा रहे हैं, जो हमारे जो एक्चुअल सिचुएशन है उसमें हम क्या है लगातार हम बदलाव ला, लाए जा रहे हैं, हम लगातार डेवलपमेंट करते जा रहे हैं, है ना, हम पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, है ना, हम पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, हम Global Warming बढ़ा रहे हैं, है ना। तो बहुत सारे ऐसे ऐसे इशूज़ हैं जिनको हमें टैकल करने के लिए हमें क्या है, सभी व्यक्तियों को, आपका ये जो Environmental Studies है, ऐसा नहीं है कि आपके साइंस वाले स्टूडेंट को ही पढ़ाया जाता है, आपके साइंस वाले, आर्ट्स वाले, कॉमर्स वाले सभी को ये चीज़ पढ़ाया जाता है, क्योंकि जो हमारा एनवायरनमेंट है, हमारा जो पर्यावरण है, सब सभी इसके लिए क्या है, उत्तरदायी है एक तरीके से। अगर, अगर हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान होगा तो ऐसा तो नहीं है कि आपके क्या कहते हैं स्पेशली आर्ट्स वालों को नुकसान पहुंचाएगा या कॉमर्स वालों को नुकसान पहुंचाएगा या फिर आ, क्या कहते हैं साइंस वालों को नुकसान पहुंचाएगा, ऐसा तो नहीं है। हम सभी एक एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, सराउंडिंग में रह रहे हैं, है ना, एक एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, और एनवायरनमेंट में जो भी नुकसान और फायदे जो भी उत्पन्न होंगे, क्रिएट होंगे, वो उनका जो सामना है उन्हें हम सभी मिलके ही करना पड़ेगा ना, है ना, हम सभी को करना पड़ेगा ना। इसलिए ज़रूरी है कि हम इसमें प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकें, सभी व्यक्तियों में एक तरीके से एक विचार को जागृत कर सकें, ताकि वो क्या कर सकें, एनवायरमेंटल जो इशूज़ हैं उनके, उनको फाइट कर सकें, है ना, उनको क्या कर सकें, डिफीट कर सकें, हम एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट की ओर जा सके, जिसमें क्या है कि हम आज की ज़रूरतों को भी पूरा करें एंड फ्यूचर के ज़रूरतों के लिए भी हम उसको क्या है आ, कम, बचा के चलें। इस तरीके से हमें चलना है, है ना। हमें क्या करना है, जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको हमें कम से कम क्या करना है, आ, नुकसान करना है ना, और जो उससे इम्पैक्ट जो पड़ता है उससे भी हमें अपने अर्थ को बचाना है, क्योंकि जो हमारी मातृभूमि है, जो हमारा अर्थ है, वो हमारी क्या है, मदर है। क्या है, मदर। अब मदर ऑलवेज क्या करती हैं, अपने बच्चों को फीड करती हैं, ठीक है। अगर आप क्या है मदर को ही किल कर दोगे तो they can, she can't feed their child, ठीक है। तो वो अपने बच्चों को नहीं फिर पाल पाएगी, सिंपल सी बात है, हम अनाथ हो जाएंगे, है ना। तो हमें क्या करना है, आ, हमें क्या करना है, जो हमारी धरती माँ है, हमारा जो अर्थ है, उसको हमें क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है। हमें बहुत सारे मेजर्स को उठाने पड़ेंगे ताकि हम क्या कर सकें अपने एनवायरनमेंट को। तो देखिए मेरा भी एक तरीके से ये पढ़ाने का मकसद है कि आप लोगों के अंदर भी किस तरीके से ये जो भावना है, एक जो फीलिंग है हमारे एनवायरनमेंट को लेके, जो हम इतने लापरवाह बनते जा रहे हैं, हम जिस प्रकार से पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं। बिल्कुल सही है कि आप बोलेंगे, इसमें एक तर्क दे सकते हैं कि सर आ, क्या कहते हैं, बिना हम क्या कहते हैं पॉल्यूट करें या फिर हम अर्थ में एनवायरनमेंट में चेंजेस लाए, हम तो डेवलपमेंट कर ही नहीं पाएंगे, है कि नहीं? सही बात है, आपकी बात बिल्कुल सही है कि डेवलपमेंट जो है, डेवलपमेंट जो है बिना हम अपने सराउंडिंग में चेंजेस क्रिएट किए बिना हम नहीं कर सकते हैं, ये बिल्कुल बात सही है आपकी। बट ये भी तो है, अगर हम लगातार इस तरीके से चेंजेस लाएं जो कि चेंजेस में हमारे अर्थ को चेंजेस को एक्सेप्ट करने में क्या होता है, काफ़ी टाइम लगता है, है ना, किसी चीज़ को एनवायरनमेंट में, क्लाइमेटीज़ में। अगर मान लीजिए आपको जैसे कि डिफरेंट डिफरेंट सीज़न में आ, क्या होता है, मौसम जब बदलता है तो हमें क्या होता है, बुखार हो जाता है, बीमार पड़ जाते हैं ना, क्योंकि वो क्या होता है, एक इंस्टेंट चेंजेस आता है। क्या आता है, इंस्टेंट चेंज आता है हमारी लाइफ में, आ, क्या कहते हैं, आ, मौसम में, है ना। इस कारण क्या होता है कि हमारा जो बॉडी सर्वाइव नहीं कर पाता है, देन उसके बाद हम बीमार भी पड़ जाते हैं। इसी प्रकार से एनवायरनमेंट को भी अगर हम इसी तरीके से इंस्टेंट चेंज देते रहेंगे तो इसके कई सारे दुष्प्रभाव हो सकते हैं, साइड इफेक्ट हो सकते हैं। आपको मैंने बता दिया, जैसे कि ड्रॉट हो गया, फ्लड हो गया, अर्थक्वेक हो गया, Global Warming जैसी इशूज़ हो गई, है ना, फायर होना, है ना, आग लग जाना जंगलों में, फॉरेस्ट फायर हो जाना। तो बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी इशूज़ हैं जिन्हें हमें रिजॉल्व करने के लिए आज से ही हमें एक प्रण लेना होगा, या मैं बोलूँ एक आ, क्या कहते हैं, आपको प्रॉमिस करना होगा खुद से कि हमें किसी तरीके से एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अभी मैं बता दूं आपको, जो आज के हाल में ही जो एक एनवायरमेंटल इंडेक्स निकला है, इसमें आपका जो इंडिया है, इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। यानी वो एट्थ रैंक पे इंडिया को आ, क्या कहते हैं, एट्थ रैंक पे इंडिया को उन्होंने डाला है कि इंडिया की सराहना की है कि वो एनवायरमेंटल इशूज़ को अच्छे से फाइट कर रहे हैं, टैकल कर रहे हैं। लेकिन आपको मैं बता दूं, पहले, दूसरे और तीसरे पायदान पे अभी तक कई सालों से आ, क्या है, कोई भी नेशन नहीं आ पाया। यानी आइडल जो है, आइडल कंट्री आज तक कोई भी नहीं बन पाया। लेकिन अगर मैं चौथे नंबर पे बात करूं तो चौथे नंबर पे स्वीडन है, है ना। तो ये कुछ ऐसे डेवलप कंट्रीज हैं जिनमें बहुत कम पॉल्यूशन होता है, बहुत कम इंडस्ट्रीज हैं, और उन्होंने बहुत सारे जो एनर्जी के रिसोर्सेज को क्या कर रखा है, डाइवर्सिफाई कर रखा है। ऐसा नहीं है कि उनका जो एनर्जी का रोज आ, क्या कहते हैं, एनर्जी का जो सोर्स है वो कोल्ड कोल बेस है या फिर क्या है, कोल जला रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर, नहीं, उन्होंने कई सारी चीज़ों को डाइवर्सिफाई करा है, है ना। कई सारी चीज़ों को उन्होंने सोलर क्या कहते हैं, सोलर पैनल्स फिट करे हैं, क्या कहते हैं आपके विंड मिल बनाया है, ताकि वो क्या है एक ग्रीन एनर्जी, एक ग्रीन रेवोल्यूशन ला सके, ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं, ग्रीन एनर्जी प्रोड्यूस कर सके, ताकि उनका कंट्री एक स्वच्छ रह सके। तो काफ़ी उन लोगों ने मेहनत करी है। तो वैसे तो अगर मैं बात करूँ इंडिया की रैंक फिफ्थ होनी चाहिए, बट ये क्या है बाय डिफॉल्ट इंडिया की रैंक एट्थ हो जाती है, क्योंकि वन टू थ्री जो है इन पायदान खाली पड़े रहते हैं, ये तीनों पायदान खाली रहते हैं। देन उसके बाद हम फटाफट स्ट्रक्चर की बात करते हैं, क्योंकि ये जो आपका मोटिवेशन था ये खत्म हो गया हमारा। अब देन स्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें हम इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे और आज ही के आज हमें ये चैप्टर खत्म भी करना है, तो जल्दी जल्दी हम चलेंगे, ठीक है। एक्सेप्टेड लर्निंग आउटकम्स हो गए, ठीक है, कि हमें इनसे पढ़ने के बाद किस तरीके से क्या क्या आउटकम्स मिलने वाले हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ एनवायरनमेंट, कि एनवायरनमेंट का क्या कॉन्सेप्ट है उसको समझना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, जब हम एनवायरनमेंट की बात करेंगे। और एंड देन क्या है, बहुत से कॉम्पोनेंट्स है और टाइप्स ऑफ एनवायरनमेंट्स भी हैं, उनको भी हम स्टडी करेंगे। कॉम्पोनेंट्स ऑफ एनवायरनमेंट हो गया, टाइप्स ऑफ एनवायरनमेंट हो गया, significance of environment for life, ठीक है, कि एनवायरनमेंट का सिग्निफिकेंस किस तरीके से हमारे जीवन से जुड़ा है, है ना, तो उस चीज़ को भी हम पढ़ेंगे। ह्यूमन एनवायरनमेंट रिलेशनशिप, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे कि ह्यूमन और एनवायरनमेंट के बीच में किस तरह का रिलेशनशिप होता है, and concept of sustainability and sustainable development के बारे में पढ़ेंगे, and multidisciplinary natural nature of environmental studies के बारे में पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंस ऑफ Environmental Studies के बारे में पढ़ेंगे, समरी पढ़ेंगे, समरी नहीं पढ़ेंगे बट यही है, क्वेश्चन आंसर वगैरह भी साथ साथ हम चलते जाएंगे। तो देन हम इंट्रोडक्शन की बात करें तो आप सभी को मालूम है एक अर्थ ही ऐसा प्लेनेट है जो कि हमारे लाइफ को क्या करता है, सपोर्ट करता है। है कोई अ, अ, दुनिया में जो कि अभी खोजा जा चुका है कि वहाँ पे जीवन मौजूद है, लाइफ मौजूद है, वहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स रह रहे हैं। तो अभी तक तो हमने बेसिकली नहीं ढूंढा है, अभी बस अनुमान तक लगाया गया है कि हाँ कि उन प्लैनेट्स पे हो सकता है जीवन, हो सकता है लाइफ पॉसिबल हो सकती है। लेकिन अभी अगर हम बात करें करंटली सिचुएशन की बात करें तो हमारा एक अर्थ ही है जो लाइफ को सपोर्ट करता है। बहुत ही वास्टनेस आपको दिखेगा, है? मतलब एक तरीके से डाइवर्सिफाई दिखेगा, बहुत सारे स्पीसीज हो गए, बहुत सारे नेचर हो गए, बहुत सारे मौसम, अर्थक्वेक, अर्थक्वेक कह रहा हूँ सॉरी, आपके क्लाइमेट हो गए, है ना। तो आपको बहुत सारा atmosphere different different type of देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एक नैरो जोन की बात करूँ जहाँ पे क्या है आपके, हाँ तीन वर्ड और मैं डिस्कस कर दूं आपको यहाँ पे। यहाँ पे एक होता है आपका लिथोस्फीयर होता है, एक होता है लिथोस्फीयर, ये आप सभी ने छोटी क्लासेस में पढ़ा है, बहुत बार पढ़ा है। एक होता है हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, और एक होता है आपका एटमॉस्फेयर, ठीक है। ये तीनों ही आपके क्या मिलके बनाते हैं, बायोस्फीयर। जहां पे आपका लिथोस्फीयर यानी लैंड एरिया हो, है ना, लिथोस्फीयर किसे कहते हैं, जहां पे लैंड मौजूद होता है, है ना। एंड देन हाइड्रोस्फीयर किसे कहते हैं, जहां पे वाटर मौजूद होता है, जहां पे वाटर प्रेजेंट है उस वाले एरिया को हम हाइड्रोस्फीयर कहते हैं। एंड एटमॉस्फेयर किन्हें कहते हैं, जहां पे different different type of gases मौजूद होती है, यानी हमारे स्काईज में, ठीक है। तो ये तीनों मिलके जब ये तीनों एक जगह होती है तो ये बायोस्फीयर का निर्माण करती है। अब बायोस्फीयर में आ, ये तीन और साथ साथ एनिमल्स भी है ना, एनिमल्स and living creature, जो भी आपके लिविंग क्रिएचर हो, ये सब मिलके क्या बनाते हैं, एक बायोस्फीयर बनाते हैं, यानी लाइफ को सपोर्ट कर पाते हैं, uh, जीवन को संभव बना पाते हैं, है ना। तो ये आपका जो है बायोस्फीयर कहलाता है, है ना। भूमंडल, ये क्या कहते हैं आपका, uh, कौन सा मंडल कहते हैं इसे, बायोस्फीयर, जैव मंडल, हाँ। तो इसे जैव मंडल का निर्माण करते हैं। इसे नैरो जोन जो आपका यहाँ पे लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और आपका क्या है एटमॉस्फेयर, जब तीनों जगह और एनिमल्स भी, लिविंग क्रिएचर एनिमल्स भी जहाँ मिलते हैं वो क्या बनाते हैं, एक जैव मंडल का निर्माण करते हैं, बायोस्फीयर का डेवलपमेंट करते हैं। देन उसके बाद हम बात करें इन सभी का एक जो रीच सोर्स है सन है, ठीक है। सन के बिना आपका क्या है, कोई भी ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर पाएगा। सन के बिना क्या है, हमारे क्रॉप्स नहीं प्रोड्यूस हो सकते हैं। क्या क्रॉप्स या फिर वेजिटेशन जो है हमारे आसपास जितने भी वेजिटेशन है वो क्या है, पेड़ पौधे जितने भी वो क्या है प्रोड्यूस नहीं हो सकते। अब मान लो हम, हम जो है क्या है, हम हेट्रोट्रॉपिक हैं। अब जितने भी एनिमल्स क्या होते हैं हेट्रोट्रॉपिक होते हैं, है ना। हेट्रोट्रॉपिक होते हैं, उसमें से क्या है, कुछ कार्निवोरस है, कुछ ओमनीवोरस है और कुछ क्या है हार्बीवोरस है, ठीक है। कोई घास पत्तियां या फिर क्या कहते हैं साग सब्जी इस टाइप का, इस टाइप की चीजें खाते हैं। कुछ है कि मांस पे डिपेंड करते हैं और कुछ है कि दोनों ही खाते हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो डिपेंडेंसी ही है हेट्रो, हेट्रोट्रॉपिक जो एनिमल्स की, वो क्या है एक तरीके से इनको डाइवर्सिफाई करती है इनमें कि भाई अगर सन नहीं होगा तो देन क्रॉप्स प्रोड्यूस नहीं होगी, वेजिटेशन नहीं होंगी, ट्रीज नहीं होंगी, है ना। एंड जब ट्रीज, वेजिटेशन एंड क्रॉप्स नहीं होंगे तो क्या है, ये जो जितने भी हेट्रोट्रॉपिक एनिमल है वो क्या है इन सब चीज़ों को ईट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूँ गॉट की बात करूँ या हिरण की बात करूँ, है ना, आपका जो भी रेनडियर वगैरह या डियर वगैरह जो भी है, आ, वो सारे इस पे डिपेंडेंट होते हैं आपके नेचुरल वेजिटेशन में। अगर उनको नेचुरल वेजिटेशन का वो पार्ट नहीं हो पाएंगे, उन्हें नहीं मिल पाएगा चीज़ें प्रॉपर, तो वो क्या है वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। एंड देन वो नहीं सर्वाइव करेंगे जो कार्निवोरस एनिमल है उनको भी वो क्या है मांस नहीं मिल पाएगा। तो एक तरीके से जो सन जो है आपका एक ओनली रिसोर्स है जो कि एनर्जी का, जो कि एनेबल करता है continuous interaction various life forms की, ठीक है। तो इस यूनिट में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इसमें हम एक होलिस्टिक मीनिंग के बारे में पढ़ने वाले हैं एनवायरमेंट के, यानी बोर्ड टर्म, ब्रॉड टर्म्स की बात करें, एनवायरमेंटल जो ये इंक्लूड करता है किसी किसी external to an organism that affects it. जो भी आपके ऑर्गेनिज्म है उसके जो एक्सटर्नली जो भी सराउंडिंग्स में जो भी चीज़ मौजूद है जिन्हें वो इफेक्ट करता है, ऑर्गेनिज्म को इफेक्ट कर रहा है, तो वो आपका क्या है एक तरीके से एनवायरनमेंट कहलाता है। अगर मैं बात करूँ physical as well as living factors की बात करूँ तो ये भी क्या एक तरीके से इम्पैक्ट डालते हैं ऑर्गेनिज्म के ऊपर, ठीक है, फिजिकली या फिर लिविंग फैक्टर के ऊपर। देन बात करें एक्शन एंड इंटरेक्शन प्रूफ की बात करें तो फिजिकल और लिविंग फैक्टर जो है एक तरीके से सिस्टम बनाते हैं relationship between organism and surrounding, तो उसे क्या कहेंगे गाइज, हम इकोसिस्टम कहेंगे, ठीक है। याद रखिएगा इसका जो आपका डेफिनेशन होगा इकोसिस्टम का, the action and interaction of the physical and living factor. Physical यानी जो आपका एनवायरमेंटल सराउंडिंग है उसके फैक्टर्स एंड क्या कहते हैं लिविंग फैक्टर, जिससे क्या है जिंदगी पॉसिबल हो पाती है। तो मैंने बता दिया कि लिविंग लाइफ किस तरीके से पॉसिबल हो पाती है, ये तीन फैक्टर में लिथोस्फीयर, बायोस्फीयर एंड हाइड्रोस्फीयर है ना, ये एटमॉस्फेयर, ये सारी चीजें मौजूद होते एक तरीके से लिविंग फैक्टर्स की तरह इनके लिए काम करे। ऑर्गेनिज्म को अगर सांस लेने के लिए हवा मिल जाए, खाने को आ, क्या कहते हैं, रहने को स्थल मिल जाए, पीने को पानी मिल जाए, तो एक तरीके से एनवायरनमेंट में वो सर्वाइव कर पाएंगे ना। तो जस्ट ये रिलेशनशिप ही आपका क्या है, इकोसिस्टम कहलाता है। तो इस यूनिट में और हम क्या क्या चीज़ पे फोकस करने वाले हैं, तो हम नॉन लिविंग कॉम्पोनेंट्स के बारे में भी जानने वाले हैं कि इकोसिस्टम में हमारे क्या क्या नॉन लिविंग, ठीक है, ऐसा नहीं है कि सारे लिविंग क्रिएचर्स ही हमारे क्या है एनवायरनमेंट में हमारे अर्थ पे मौजूद हैं, बहुत सारे ऐसे आपके non living creature and non living components भी मिल जाएंगे जो हमारे इकोसिस्टम का पार्ट हैं। एंड बात करें कॉन्सेप्ट भी समझेंगे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, इसका एग्जिस्टेंस कैसे आया, एंड सिम्बायोटिक रिलेशनशिप किस तरीके से ह्यूमन और एनवायरनमेंट के बीच में होता है। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बहुत बार हमने botany और zoology में पढ़ा है। सिम्बायोटिक यानी एक तरीके से कि दोनों की आपस में डिपेंडेंसी होना, यानी ह्यूमन बीइंग और एनवायरनमेंट का आपस में किस तरीके से डिपेंडेंसी है, म्यूचुअल रिलेशनशिप है ना, म्यूचुअल म्यूचुअल रिलेशनशिप है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है, उसके बारे में बारे में पढ़ेंगे। एंड then उसके बाद क्या है, कई सारी सेंचुरीज जो हैं, जो कि एनवायरनमेंट हो गया, वर्चुअली अनलिमिटेड रिसोर्सेज को हमने क्या करा, सबटल करा, ग्रेजुअल चेंजेस लाए हैं, altered our environment in many different ways, हमने कई तरीके से अपने चेंजेस क्रिएट करे हैं, क्या है हमने एनवायरनमेंट में, है ना, रिसोर्सेज का दोहन करा और कई सारी चीज़ों में आपको क्या है चेंजेस देखने को मिलेंगे। बहुत सारी ऐसी ह्यूमन पॉपुलेशन के बारे में भी हम जानने की बात करेंगे, चेंजिंग सिनेरियो क्या है ओवर द ईयर्स, क्या है लगातार हमारा क्या है पॉपुलेशन बढ़ता जा रहा है। और आप सभी को मालूम होगा कि हाल में ही क्या है एक एट्थ बिलियन आपका क्या है एक बच्चा पैदा हुआ था, तो इसको काफी लोगों ने क्या है सेलिब्रेट किया था। जस्ट वो एट्थ बिलियन बच्चा नहीं था, बट ऐसे एक तरीके से मान लिया जाता है कि इस दिन हम क्या है एक पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन को मान लेंगे कि ये एट बिलियन हो चुके हैं, यानी हमारे आ, हमारे जो अर्थ जो है एट बिलियन आबादी को एक तरीके से आ, उसका भलन पूरन कर रहा है, एकदम आ, पाल रहा है। तो बहुत ही ज़्यादा हमारे अर्थ पे क्या हो चुका है, लोड हो चुका है, किसका, पॉपुलेशन का। देन बात करेंगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के कारण ही आपको क्या है इतने ज़्यादा एनवायरमेंटल चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, Natural Climates देखने को मिल रहे हैं। आज जो कार्बन्स वगैरह जो हमारे क्या कहते हैं आसमान में रिलीज है, जो हार्मफुल गैसेज हैं, वो अभी तक हमारे एनवायरनमेंट में क्यों है, हमारे ओजोन लेयर को डिप्लेक्ट क्यों कर रहे हैं? सिंपली ये जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो स्टार्ट हुआ था उस समय इतने सारे क्या कहते हैं आपके आ, आ, बहुत सारे ऐसे ऐसे जो आपके ट्रेडिशनल रिसोर्सेज थे ना, जिसके थ्रू क्या बहुत ज़्यादा आपके क्या कहते हैं स्मोक रिलीज होता था, कार्बन रिलीज होता था, जिसके कारण बहुत ही ज़्यादा हमारा एनवायरनमेंट पॉल्यूट हुआ और अभी तक लगातार आपका क्या एनवायरनमेंट पॉल्यूट हो रहा है। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, जिसमें जो आपका इंडिया जो एट्थ रैंक पे था, वहीं पे आपका चाइना जो है फिफ्टी वन रैंक में आया, एंड क्या कहते हैं और अमेरिका भी आपका लगभग लगभग फिफ्टी एट्थ रैंक में आया। यानी इनका तो हालत और भी ख़राब है। जो डेवलप नेशन अपने आप को कहते हैं कि भाई हमारे पास तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, हम तो एनवायरमेंटल जितने भी इशूज़ हैं हम उनसे फाइट कर लेंगे, लेकिन जस्ट वो लोग भी कुछ नहीं कर रहे। इंडिया की सराहना की जानी चाहिए, इंडिया में लोग पढ़ लिख रहे हैं, इनके बारे में बहुत ज़्यादा जागरूकता फैल रही है। देन हम बात करते हैं, देखो इस यूनिट में हम क्या है, अनेबल हो जाएंगे, एक तरीके से जान जाएंगे, हमारा इंटेलिजेंस और स्किल एक तरीके से ये हमें बता देगा कि किस तरीके से हम मैनेज करना है हमें एनवायरनमेंट को, और ऐसे हमें किस तरीके से हेल्दी बनाना है ताकि हमारे फ्यूचर जनरेशन ईजिली सर्वाइव कर सके, है ना। अगर आज का जो एनवायरनमेंट हम उसे दूषित कर देंगे तो देन क्या होगा, हमारे जो कल आने वाली जनरेशन है उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा ना। या ऐसा समझ लिए कि जो हमारे आ, से पहले जो जनरेशन थी, हमारे माँ बाप दादा दादी, उस समय इतना ज़्यादा जो ये क्रिएट किया गया, ये जो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन क्रिएट किया गया इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के आने के बाद, वो क्या है, उसका खामियाजा हम भी भुगतेंगे एंड देन आने वाली पीढ़ी भुगतेगी। तो उसी से बचाव के लिए हमें क्या है, एक तरीके से स्किल, एक इंटेलिजेंस को डेवलप करना होगा अपने माइंड में कि हम किस तरीके से अपने एनवायरनमेंट को मैनेज कर सके। और इस यूनिट में हम मल्टी डिसिप्लिनरी नेचर के बारे में पढ़ेंगे और स्कोप भी पढ़ेंगे कि किस तरीके से Environmental Studies में क्या क्या आपके स्कोप हो सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद देखिए क्या है, एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम्स, यानी जो ऑब्जेक्टिव्स हो गए आपके, इसमें हम क्या क्या जानेंगे, तो एक्सप्लेन कर पाएंगे हम इंपॉर्टेंस ऑफ एनवायरनमेंट के बारे में और जो हमारी सराउंडिंग है इन सब के बारे में रिकॉग्नाइज कर पाएंगे। क्या कॉन्सेप्ट ऑफ सस्टेनेबिलिटी, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, छठी से लेके अभी तक ग्रेजुएशन तक हम सस्टेनेबिलिटी एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में पढ़ते आ रहे हैं, तो इसमें आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। Then multi disciplinary nature of environmental studies, क्या क्या आपके डिसिप्लिन्स हैं आपके Environmental Studies में, उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। अप्रिसिएट करेंगे the important and scope of the क्या कहते हैं Environmental Studies, क्या क्या आपके स्कोप्स वगैरह प्रेजेंट है। देन हम कॉन्सेप्ट की बात करेंगे एनवायरनमेंट की, तो देखिए क्या है यहाँ पे लिखा है, each and every organism has specific surrounding और medium with which continuously interact. क्या है कि यहाँ पे जो प्रत्येक ऑर्गेनिज्म है आपके लगातार अपने सराउंडिंग से इंटरेक्ट कर रहे हैं किसी ना किसी मीडियम से, है ना, लगातार। एंड क्या है, फुल्ली अडेप्टेड, वो क्या है उससे फुल्ली अडेप्ट भी हो चुके हैं, इसे जिसे हम क्या कहते हैं, सराउंडिंग को हम क्या कहते हैं, नेचुरल एनवायरनमेंट कहते हैं। हमारे आसपास के पर्यावरण को क्या कहते हैं, जो नेचुरली बिल्ड है, बिल्डअप हुआ है, जिसे गॉड ने बनाया, ऐसा हम कहते हैं। तो ये आपके क्या है, आपके नेचुरल एनवायरनमेंट हो गए। नेचुरल एनवायरनमेंट जो वर्ड है ये आपका एक ब्रॉड माइंडस्केप को, एस्पेक्ट को लैंडस्केप करता है, जैसे कि आपका सॉइल हो गया, वाटर हो गया, डेजर्ट हो गया, माउंटेन हो गया, है ना, जिसे हम क्या है आसानी से एग्जैक्टली हम क्या है डिस्क्राइब कर चुके हैं इन टर्म्स ऑफ फिजिकल, जैसे कि अबायोटिक इन्फ्लुएंस है, ठीक है। एक चीज और हम पढ़ने वाले पढ़ेंगे अभी हम आगे, abiotic, abiotic and biotic resources के बारे में, ठीक है। BIOTIC और अबायोटिक आप समझ जाइए ऐसे जो आपके क्या हैं, नॉन लिविंग हो गए या न, न, क्या हो गया, आ, एक होता है ऑर्गेनिक हो गया आपका, ये नॉन ऑर्गेनिक हो गया, ठीक है। तो जितने भी आपके नॉन ऑर्गेनिक वस्तुएं हो गई ये आपके अबायोटिक में आ गए, जैसे कि आपका स्टोन हो गया, रिवर हो गया, है ना, आपका एयर हो गया, ये सारे अबायोटिक रिसोर्सेज या फिर मैं बोलूँ अबायोटिक आपके सबस्टांस हो गया। देन BIOTIC की बात करो तो BIOTIC में सारे ऑर्गेनिक होंगे, लिविंग बीइंग होंगे, लिविंग बीइंग होंगे, ठीक है, जो भी आपके एल्गी हो गए, फंगस हो गए, है ना, फंगस हो गए, ठीक है, ग्रास हो गया, पेड़ पौधा, जो भी आपके क्या हैं, ये सारे BIOTIC component में आपके आते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे क्या बत, मैं बता रहा था, जो ये सारे आपके क्या हो गए, जितना भी मैंने बताया अभी, सॉइल हो गया, डेजर्ट हो गया, वाटर हो गया, माउंटेन हो गया, ये सारे आपके अबायोटिक इन्फ्लुएंसेस में आ गए, है ना। Differences in moisture, temperature, texture of soil, air quality, तो ये कुछ ऐसे ऐसे वर्ड्स हैं जो कि आपके क्या है, नेचुरल एनवायरनमेंट को डिस्क्राइब करते हैं। बायोलॉजिकल की बात करें या BIOTIC की बात करें, अभी मैंने बता दिया BIOTIC में क्या क्या हो गए, तो आपके क्या हो गए, जो माइक्रोब्स हो गए, आपके एनिमल्स हो गए, ये सारे BIOTIC एनवायरनमेंट में आते हैं। तो यानी ये जो ये देखिए डार्क रंग वाला जो कलर वाला है, इसको हम पढ़ेंगे। The sum total of living and non living components influences and events surrounding an organism. ये क्या है, ये जो sum of total and non living components जो है आपके लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स है, उनका अगर हम सम कर दें, वो एक तरीके से इन्फ्लुएंस करते हैं एक इवेंट को, आ, क्या है, सराउंडिंग और एनवायरनमेंट को, ठीक है। ये जितने भी आपके नॉन लिविंग और लिविंग ऑर्गन ये आपके कंपोनेंट्स हो गए, ये क्या है, एक किसी भी ऑर्गेनिज्म को क्या है, इन्फ्लुएंस करते हैं, प्रभाव डालते हैं। एनवायरनमेंट जो आपका डराइव हुआ, ये चीज़ मैंने बता दिया आपका एनवायरनमेंट से, चलिए ठीक है। देन उसके बाद आपका क्या है, ह्यूमंस की बात करें तो सेवरल काइंड ऑफ एनवायरनमेंट, जैसे हो गया आपका home environment, business environment, political environment, ठीक है। तो ये सभी आपके क्या एनवायरनमेंट है। होम एनवायरनमेंट यानी आप घर में बैठे हैं तो आपके घर के आसपास मौजूद है और आप वहाँ बैठे हैं तो आपके लिए वो होम एनवायरनमेंट हो गया। आप कहीं बिजनेस कर रहे हैं, आप दुकान पे बैठे हैं, आप ऑफिस में बैठे हैं, तो वो एक तरीके से बिजनेस एनवायरनमेंट हो गया। देन पॉलिटिकल एनवायरनमेंट की बात है, यानी जहाँ पे पॉलिटिकल चर्चा हो रही है वहाँ पे आप बैठे हैं तो वो एक तरीके से पॉलिटिकल एनवायरनमेंट हो गया। तो बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट का पार्ट है, बट हम किसे पढ़ने वाले हैं, तो हम जस्ट डिस्क्राइब करेंगे नेचुरल एनवायरनमेंट को, यानी air, water, land, plants, animal and other organism को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। क्या है कि नेचर जो है इंटरेक्ट करती है अपने एनवायरनमेंट से, या मैं बोलूँ ऑर्गेनिज्म से, है ना, उनका जो इन्फ्लुएंस पड़ता है वो उन सब चीज़ों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। हम यहाँ sum of total air, water and land inter relationship and themselves the human beings, plants, animals and other organism, ठीक है। हम इन सभी चीज़ों के जितने भी अबायोटिक है, BIOTIC है, उन सभी को हम सम करके किस तरीके से हम पे इंपैक्ट डालता है उनके बारे में समझेंगे, ठीक है। एक दूसरे का इंपैक्ट डाल है, BIOTIC और अबायोटिक सब्सटेंस जो भी आपके कंपोनेंट्स है, ठीक है, BIOTIC अबायोटिक को इंपैक्ट डाल, इंपैक्ट करिए, और क्या है, BIOTIC अबायोटिक को इंपैक्ट है, यानी ये एक दूसरे को इंपैक्ट कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें हो गई। देन उसके बाद क्या है, no organism can live alone without interacting with other organism, ठीक है। ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म है जो कि क्या है, BIOTIC या फिर अबायोटिक कंपोनेंट से बिना इंटरेक्ट करे अपने अकेला रह रहा हो, है कोई? आप सोच सकते हैं ऐसा? बिल्कुल भी नहीं है, है? कोई भी अगर इस अर्थ पे मौजूद है तो उसको BIOTIC अबायोटिक यानी बायोलॉजिकल या फिर अबायोलॉजिकल आपके किसी भी कंपोनेंट से आपको क्या है, आ, एक तरीके से इंटरेक्ट करना ही पड़ता है, ठीक है। तो ये कॉमन सी बात हो गई। एंड देन आप सभी को मालूम है जो हमारा जो फूड है, फूड के लिए हम डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं, बेसिकली ग्रीन प्लांट हो गए, है ना, जो कि अपने फूड खुद से प्रोड्यूस करते हैं, तो प्लांट हमारे डिपेंड करते हैं एनिमल पे। देखिए किस तरीके से मैं बताना चाह रहा हूँ आपको, जो प्लांट हो गए, प्लांट पे एनिमल्स डिपेंडेंट करते हैं, हाँ, पॉलिनेशन हो गया, flower, dispersal of fruit, seeds, तो ये सारी एक दूसरे पे क्या है, ऑर्गेनिज्म की डिपेंडेंसी है। देन उसके बाद क्या है, कार्प फिश हो गया पॉन्ड में, आ, यहाँ पे इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की बात की गई, तो चलो इसको मैं डिस्कस करता हूँ। तो देखिए क्या है, environment consist of abiotic substance component कैसे हो गए, एनवायरनमेंट किन किन abiotic कंपोनेंट्स को कंटेन करता है, तो लाइट हो गया, टेम्परेचर हो गया, वाटर हो गया, न्यूट्रिएंट्स हो गया, ऑक्सीजन हो गया, सारी चीजें क्या है, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है, abiotic सब्सटेंस है। तो देखा देखो उसके बाद क्या है, BIOTIC एनवायरनमेंट क्या क्या कंसिस्ट करता है, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म हो गया, जिसे हम क्या कहते हैं, प्लैंकटॉन्स भी कहते हैं, आपके प्लैंकटॉन्स जो कि पानी में होते हैं ना, और एक्वेटिक प्लांट्स भी हो गए, डिकम्पोजर्स हो गए, और कुछ फ्लोटिंग करने वाले प्लांट्स वगैरह हो गए, है ना, कुछ सबमर्ज्ड होते हैं यानी आधे पानी में और आधा आ, पानी से बाहर, है ना, कुछ पार्टली सबमर्ज्ड होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके कुछ ट्रीज ग्रो होते हैं, तो ये एक तरीके से पॉन्ड के आसपास एज होता है, है ना। उसके बाद आपके जो इंसेक्ट हो गए, वॉर्म हो गए, मोलस्कस हो गए, टेडपोल्स हो गए, फ्रॉग हो गए, बर्ड्स हो गए, वेरियस काइंड ऑफ फिशेज आपको यहाँ आसपास मिल जाएंगे। यहाँ पे पिक्चर से आप देख के समझिए। देखिए क्या है कि एक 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 एनवायरनमेंट, एक बायोस्फीयर क्रिएट किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमारा एनवायरनमेंट है, ये जो आपका बायोस्फीयर है, ये कुछ इस तरीके का आपका दिखता है। क्या है, कुछ इस तरीके का दिखेगा आपको। यहाँ पे बहुत सारे ट्रीज, प्लांट्स, आपको एल्गी, फंगस, सब टाइप के आपको ऑर्गेनिज्म मिलेंगे। फाइटोप्लैंक्टन, मिनो, क्रेफिश, बैस, सैप्रोट्रॉप्स, यानी जो क्या कहते हैं सड़े गले, डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस पे डिपेंडेंट होते हैं ना, फंगस वगैरह हो गए। देन उसके बाद राउंड वॉर्म्स है ना, राउंड वॉर्म्स आपके कौन से हो जाते हैं, तो आपके जितने भी नेमाटोड्स हो गए, बेटल्स हो गए, स्ट्रिडर्स, वाटर्स, डक्स वगैरह, जू प्लैंकटॉन, स्ट्रिकल बैक, यानी ये सारा एक लीचेस भी दिख रहा है यहाँ पे, लीचेस भी आपके कुछ एनिलिड्स भी दिख रहे हैं ना। तो कुल मिला के फ्लाइज भी दिख रहा है यहाँ पे, है ना, आर्थ्रोपॉड्स भी दिख रहे हैं, बटरफ्लाई भी दिख रहा है। तो यानी कुल मिला के एक क्रिएचर क्रिएट करते हैं, एक एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, जिसके थ्रू क्या हो पाता है, ये डिकम्पोजर हो गए, सैप्रोट्रॉफ बैक्टीरिया, फंगी लाइक, तो एक तरीके से एक एज मिल पाता है, एक एक एनवायरनमेंट क्रिएट हो पाता है, जिसमें एक तरीके से डिपेंडेंसी दिखेगी आपको सभी ऑर्गेनिज्म। अगर वहाँ पे एक मेढक होगा तो वहाँ पे फ्लाइज भी होंगे, मेढक फ्लाई पे डिपेंडेंट करेगा, फ्लाइज फ्लावर पे डिपेंडेंट होगा, फ्लावर किस पे, पॉलिनेशन पे डिपेंड करेगा, एंड पॉलिनेशन जो होगा आपका आ, उसको जो जीने के लिए वाटर चाहिए, वाटर आपका पॉन्ड से मिलेगा। तो एक तरीके से क्या है, डिपेंडेंसी, एक सर्कल, एक चेन जैसा क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो आपके जितने worms, molluscus, tadpole, frog, birds, ये सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, सारे डिकम्पोजर मिल जाएंगे, सब चीज मिल जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे एनवायरनमेंट जो है आपका इज नॉट स्टैटिक, यानी जो आपका आपने जो सोच रखा है कि एनवायरनमेंट आपका स्थिर होगा, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे सारे जो आपके एनवायरनमेंट में जितने भी आपके स्पीसीज होंगे वो सारे मूवमेंट कर रहे होंगे, ठीक है। आपके जितने भी पेड़ पौधे बड़े हो रहे होंगे, सूख रहे होंगे, पत्तियां गिर रहा होगा, यानी एक तरीके से स्थिर नहीं है, ये लगातार क्या है मूवमेंट कर रहा है, स्टैटिक नहीं है। देन BIOTIC और अबायोटिक फैक्टर जो है एक तरीके से फ्लक्स एंड कीपिंग कंटिन्यूअसली, है ना, एक तरीके से कंटिन्यू वो क्या कर रहा है, चेंजेस उसमें लगातार होता रहता है। तो यहाँ डार्क लाइन में इसको हम थोड़ा आराम से पढ़ते हैं, अच्छे से समझते हैं इसको। तो इसमें लिखा है the organism can tolerate changes in environment within a certain range, इसे कहते हैं रेंज ऑफ टॉलरेंस। यानी कोई ऑर्गेनिज्म है जो कि इतने जो बदलाव जो आसपास उनके एनवायरनमेंट में हो रहे हैं, अगर उसको टॉलरेट कर पाता है, सहिष्णु बन पाता है, उसको लेके एक तरीके से झेल पाता है, ऐसा समझिए अगर मैं लोकली लैंग्वेज बोलूँ, झेल पाता है, तो देन उससे क्या है, वो एक तरीके से उसको हम क्या कहते हैं रेंज ऑफ टॉलरेंस, कि कोई ऑर्गेनिज्म कितना वो किसी एनवायरनमेंट में चेंजेस को झेल पाएगा। सिंपल सी बात है, अगर मान लीजिए कि इंस्टेंट चेंज, अभी मैंने बात करी थी इंस्टेंट चेंज की, तो आपको इस तरीके से एनवायरनमेंट में इंस्टेंट चेंज देखने को मिलेगा, तो इंस्टेंट चेंज को बहुत सारे ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर पाते और वो मारे जाते हैं, है ना। तो वो क्या कहलाता है आपका रेंज ऑफ टॉलरेंस, क्षमता जो है उनकी टॉलरेंस करने की, उसे हम कहेंगे रेंज ऑफ टॉलरेंस, ठीक है। देन उसके बाद देखिए कंपोनेंट्स के बारे में भी समझ लें, जो एनवायरनमेंट में बहुत सारे जो आपके कंपोनेंट्स पाए जाते हैं, तो कंपोनेंट्स की बात करें तो इसमें BIOTIC अबायोटिक में आपके कौन कौन से हो गए, तो लाइट हो गया, प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन जस्ट क्या होता है बताइए आपके, ये क्या कहते हैं वाटर वेपर हो गया ना, वाटर वेपर, वेपर वेपर भी लिख देते तो कोई दिक्कत नहीं था। देन उसके बाद humidity, water temperature, atmospheric changes, seasonal क्या कहते हैं सीजनल चेंजेस, टोपोग्राफी, ये सारे आपके अबायोटिक फैक्टर्स हैं। अबायोटिक फैक्टर्स, इसमें कहीं भी ऑर्गेनिक सब्सटेंस आपके मौजूद नहीं होंगे। देन उसके बाद हम बात करें BIOTIC कंपोनेंट्स की, तो प्लांट्स हो गए, एनिमल हो गए, humans, parasite, micro organism, decomposer, ये सारे BIOTIC कंपोनेंट्स हिस्सा है। देन उसके बाद देखिए क्या है कि जो फिजिकल कंपोनेंट है, एक तरीके से सेट फिजिकल कंपोनेंट किसने कहा गया, ये जो जितने भी अबायोटिक सब्सटेंस है ना, तो एक तरीके से कंडीशन क्रिएट करते हैं सर्वाइवल करने में BIOTIC कंपोनेंट्स को, है ना। अगर ये BIOTIC कंपोनेंट्स हमारे अर्थ में मौजूद हैं, प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए, ऑर्गन पैरासाइट एंड क्या कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिकम्पोजर्स हो गए, ये किस वजह से सर्वाइव कर रहे हैं, तो जो हमारे फिजिकल कंपोनेंट्स हो गए, जैसे कि आपके लाइट हो गया, सन मैंने बता दिया, रिच सोर्स ऑफ एनर्जी जो आपका सन ही होता है एक ओनली क्या कहते हैं एनर्जी का सोर्स, प्रेसिपिटेशन, ह्यूमिडिटी एक तरीके से क्रिएट करता है, एक एटमॉस्फेयर बनाता है जिसमें सारे ऑर्गेनिज्म क्या है सर्वाइव कर पाते हैं। तो ये सारी चीजें हो गई आपकी, है ना। इसमें एक एग्जांपल भी दे रखा है, ग्रीन प्लांट जो है वो ऑब्टेन एसेंशियल रिसोर्सेज किससे करता है, तो फिजिकल रियलम क्या हो गया आपके वाटर, मिनरल्स, सॉइल, ये कार्बन डाइऑक्साइड, एटमॉस्फेयर, जो भी उसको फोटोसिंथेसिस करने के लिए जो भी उसको इनऑर्गेनिक सब्सटेंस जो चाहिए होता है, अबायोटिक सब्सटेंस चाहिए होता है, या मैं बोलूँ फिजिकल कंपोनेंट चाहिए होता है, वो उस पर डिपेंडेंट करते हैं। तो एक तरीके से इस एग्जांपल से आप अच्छे से समझ सकते हैं। देन उसके बाद टाइप्स ऑफ एनवायरनमेंट की बात करें तो आपके कई टाइप्स के होते हैं। एक हो गया एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, एक हो गया आपका इंटरनल एनवायरनमेंट, एक हो गया नेचुरल एनवायरनमेंट। इनको थोड़ा सा हम डेप्थ में समझने की कोशिश करते हैं। तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की बात की जा रही है तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट जैसे आप ऐसा समझ लीजिए, आप यहाँ बैठे और आपके जो आसपास जितने भी एनवायरनमेंट है, जैसे कि आपके न्यूट्रिएंट्स हो गए, ऑक्सीजन हो गए, और भी ऑर्गेनिज्म जो आपके पास रह रहे हैं, आसपास रह रहे हैं ना, जो आपके फिशेज हो गए जिन्होंने इस लाइफ को सस्टेन कर रखा है, एक तरीके से जो भी आपके आसपास मौजूद है वो आपके क्या हो गए, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट हो गए। यहाँ पे ऊपर में होना चाहिए था। लिविंग फिश की एग्जांपल लिया गया है, है ना, वो अपने पॉन्ड में रह रहा है तो पॉन्ड उसका क्या हुआ, एक तरीके से नेचुरल एनवायरनमेंट हुआ, ठीक है। अब उसी के तरीके से क्या है, इंटरनल एनवायरनमेंट की बात करें तो इंटरनल एनवायरनमेंट ऐसे समझ सकते हैं कि जो फिश के अंदर, एक तरीके से ये फिश बनाऊं मैं, फिश के अंदर जो कैविटी प्रेजेंट है ना, सीलोम प्रेजेंट जो भी है, उसके अंदर जो कैविटी प्रेजेंट है वो उसके लिए उसका क्या हो गया, उसके लिए इंटरनल एनवायरनमेंट हो गया। क्या हो गया गाइस, उसके लिए इंटरनल एनवायरनमेंट हो गया। उसके इंटरनल एनवायरनमेंट किसे कहेंगे, जो बॉडी के अंदर जो एनवायरनमेंट होता है उसे इंटरनल एनवायरनमेंट कहेंगे। अगर मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मेरे आसपास जो वातावरण है वो मेरे लिए एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, और जो मेरे अंदर चल रहा है, बहुत सारे प्रोसेस चल रहे हैं, मेरे अंदर जो क्या है कैविटी प्रेजेंट है, वो हमारा क्या है एक तरीके से इंटरनल एनवायरनमेंट है, ठीक है। ऐसा समझ सकते हैं, एनवायरनमेंट के बाहर और एनवायरनमेंट के अंदर, ठीक है। ऐसा इसके जो बाहर होगा उसे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कहेंगे, इसको एक्सटर्नल कहेंगे, इंटरनल, और इसके अंदर जो एनवायरनमेंट होगा फिश के अंदर, फिश के बॉडी के अंदर, उसे हम इंटरनल एनवायरनमेंट कहेंगे। तो बहुत सिंपल सा था ये आपका। और देन उसके बाद क्या है, body surface just act barrier की तरह यूज करता है, जो कि बाहरी आउटर एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करता है। सिंपली अगर मान लीजिए बॉडी खुला हो, यहाँ पे क्या हो, बहुत सारे छेद हो, तो यहाँ पे ऐसे हवा पानी घुस जाएगा एंड क्या है बॉडी पार्ट को डैमेज कर सकता है ना, सिंपली ऐसा समझिए। तो एक तरीके से एक बैरियर का काम करता है, उसे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से दूर करके रखने का काम करता है। देन उसके बाद नेचुरल एनवायरनमेंट की बात करें तो फिश जो जहाँ पे रहता है वो कहाँ रहता है, नेचुरल, उसको अपने नेचुरल प्राकृतिक एनवायरनमेंट में, ठीक है। अगर कोई भी व्यक्ति, अगर मान लीजिए कि पॉन्ड में फिश रहते हैं, है ना, तो फिश के लिए जो पॉन्ड है वो नेचुरल एनवायरनमेंट है, है ना। अगर मैं बात करूं कोई शेर है, शेर क्या है, फॉरेस्ट में रहता है, तो फॉरेस्ट क्या है, सॉरी शेर क्या है, फॉरेस्ट मतलब शेर के लिए नेचुरल एनवायरनमेंट है। तो अबायोटिक फैक्टर हो गए जैसे पॉन्ड और लाइट, वही सेम चीज़ें आ रही हैं आपकी, तो वो डिजर्व करते हैं गैसेज एंड सपोर्ट करते हैं केमिकल एंड फिजिकल फैक्टर जो कि फिशेस को हेल्प करते हैं जीने में। और उस पर भी बहुत सारे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि आपके पॉन्ड्स में मिल जाएंगे, bacteria, insect, worm, molluscs, tadpoles, frogs and बहुत सारे वेजिटेशंस भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। प्लैंकटॉन्स वगैरह, सेडिमेंट्री प्लांट्स वगैरह, बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। आसपास आपको क्या है, फॉरेस्ट हो गया, ग्रासलैंड हो गया, सवाना, सवाना एक ग्रासलैंड का नाम है, ठीक है, सवाना हो गया, डेजर्ट हो गया, सो फॉर एंड उसके बाद discussed only the natural environment. तो ये सारे आपके क्या है, नेचुरल एनवायरनमेंट है, ठीक है। फिश के लिए तो आपका पॉन्ड हो गया, और भी बहुत सारे जो ऑर्गेनिज्म हो गया, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, सवाना, डेजर्ट, ये सारे उनके लिए एक तरीके से नेचुरल एनवायरनमेंट बन सकते हैं अलग अलग। आपके क्या हो गए, जो एनवायरनमेंट में क्रिएट किए गए हैं ह्यूमंस द्वारा, वो भी आपका एक एनवायरनमेंट है, जिसे हम कहते हैं मैन मेड कहते हैं, बाद में ह्यूमन मेड कहते हैं, उसे हम समझेंगे अभी। तो आपके क्या क्या हो गया, क्रॉप फील्ड हो गया, सिटीज, इंडस्ट्रीज, स्पेस हो गए, है ना। ये सारे जो आर्टिफिशियली क्या है ह्यूमन ने क्रिएट करा है, है ना, प्लान्ड करा है, मैनिपुलेट। देखिए यहाँ पे आप अच्छे से समझेंगे, नेचुरल एनवायरनमेंट को बहुत अच्छे से दिखाया गया यहाँ पे। तो नेचुरल एनवायरनमेंट को आप देख सकते हैं, यहाँ पे ओशन है, लेक हो गया, पॉन्ड हो गया, जितने भी ये सारे क्या नेचुरल एनवायरनमेंट हो गया, रिवर हो गया, फॉरेस्ट हो गया, ग्रासलैंड, डेजर्ट, जो कि नेचर ने अपने आप से उसे क्रिएट करा है, उसमें किसी भी ह्यूमंस के द्वारा चेंजेस नहीं लाए गए, वो सारे एनवायरनमेंट आपके नेचुरल एनवायरनमेंट कहलाएंगे, ठीक है।
यानी नेचर ने अपने आप से इसे क्या है क्रिएट करा है, ठीक है। उसमें कोई भी ह्यूमन द्वारा चेंजेस नहीं लाया गया तो वो आपका नेचुरल एनवायरनमेंट होगा। तो ओशन हो गया, लेक हो गया, पॉन्ड हो गया, इसमें क्या ह्यूमन चेंजेस ला रहे हैं, जो चेंजेस ला दिए जाएंगे उसे मैन मेड कहा जाएगा। आपका स्विमिंग पूल है, स्विमिंग पूल है, क्या वो स्विमिंग पूल आपका नेचुरल एनवायरनमेंट नहीं, स्विमिंग पूल ह्यूमन द्वारा बनाया गया है, ठीक है, तो उसे कहते हैं ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट कहते हैं। देन उसके बाद ह्यूमन द्वारा मॉडिफाइड भी किए जाते हैं, यानी अगर मान लीजिए उसी नेचुरल एनवायरनमेंट को अगर थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया जाए, ज़्यादा उसमें चेंजेस ना लाया जाए, मतलब एक तरीके से पार्क बना दिया जाए, सेंचुरी बना दिया, आर्टिफिशियली बहुत सारे पेड़ लगा दिए जाए, है ना, सड़क बना दिए, सड़क के किनारे किनारे पेड़ लगा दिए, जंगल बना दिए, जो कि ह्यूमन द्वारा बनाया जाए, तो एक तरीके से होगा तो वो नेचुरली, लेकिन वो मॉडिफाइड किसके द्वारा होगा, ह्यूमन द्वारा मॉडिफाइड एनवायरनमेंट कहलाएगा। ये बाग देख रहे होंगे आप, बगान, है ना, प्लांटेशन हो गए एंड पेड़ वगैरह जो लगाए जाते हैं, सेंचुरीज वगैरह, रिजर्व वगैरह बनाए जाते हैं, वो ह्यूमन मॉडिफाइड एनवायरनमेंट है, ठीक है, नेचुरल नहीं कहलाएगा। देन ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट तो आप समझ ही रहे होंगे, industry, cities, town, crop field, artificial lakes and dams, सारे आपके ह्यूमन एनवायरनमेंट के अंदर आ जाते हैं। तो देन उसके बाद देखिए क्या है, significance of the environment for life के बारे में समझेंगे। तो देखिए क्या है, आपका जो एनवायरमेंटल ऑर्गेनिज्म है वो क्या आपके इनहिबिट करते हैं, they all the life supporting elements, यानी उनको जो जो चीज़ चाहिए होता है जीवन जीने के लिए, वो अपने सर्वाइव करने के लिए, वो सभी में एक तरीके से वो उसी जगह पे आवास करते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए मछली है, फिश है, फिश क्या वैसा डेजर्ट, डेजर्ट तो नहीं चाहिए, च, मतलब चाहिए होगा, या मैं बोलूँ डेजर्ट तो नहीं ढूंढेगा अपने आवास के लिए, है ना। उसको अगर आवास चाहिए, इसे होम चाहिए, तो वो डेजर्ट में तो नहीं जाएगा रहने के लिए। सिंपली उसके पास वैसा अनुकूल एनवायरनमेंट, वैसा हैबिटेट नहीं मिलेगा, वैसे लाइफ सपोर्टिंग एलिमेंट्स नहीं मिलेंगे सर्वाइव करने के लिए। इसलिए क्या है कि जो भी ऑर्गेनिज्म वहीं पे पनपती है, वहीं पे वो उत्पन्न होती है जहाँ पे उसके लिए वैसा एक्चुअल हैबिटेट, वैसे लाइफ सपोर्टिंग एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, तभी वो वहाँ पे सर्वाइव कर। द फिश हमेशा पॉन्ड में सर्वाइव कर पाते हैं, कैक्टस आपके डेजर्ट में भी सर्वाइव कर पाते हैं, कर जाते हैं, और भी बहुत सारे ऐसे ऐसे जो आपको ऑर्गेनिज्म मिल जाएंगे जो कि उनके लिए स्पेसिफिक हैबिटेट होता है जिसमें वो अगर वो रहते हैं तभी वो सर्वाइव कर पाते हैं, क्योंकि वहाँ पे उसके लिए लाइफ सपोर्टिंग एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। देन ब्रीथ के लिए आपको एयर की जरूरत पड़ती है, खाने के लिए आपको खाने की जरूरत पड़ती है, पानी की जरूरत पड़ती है, शेल्टर की जरूरत पड़ती है, केव हो गए, ट्रीज होल्स हो गए, ये सारे क्या हैं, ये सारे क्या आर्टिफिशियल ड्वेलिंग लाइक हाउस, ये सारे क्या हैं, ये सारे लाइफ सपोर्टिंग एलिमेंट्स हैं, ठीक है। इनके बिना जीवन संभव हो पाना मुश्किल है, है ना, सिंपली। देन उसके बाद देखिए क्या है, हम क्या है, अगर हम इंसानों की बात करें तो उनके लिए क्या है, उनको खाने खाना चाहिए तो खाना तो ऐसे नहीं मिल जाएगा, जंगल से गए और गेहूं उठा के ले ना, उनको कल्टीवेट करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी थोड़ी, तो वो कल्टीवेट करेंगे, जो सॉइल प्रोवाइड किया गया है न्यूट्रिएंट, उनमें क्या है प्लांट को ग्रो करेंगे, है ना, डिफरेंट डिफरेंट लैंड फॉर्म्स मिल जाएंगे, उसमें क्या है एक तरीके से वन एरिया में वो प्लेस टू प्लेस क्या है हाँ, आपको जो ये सॉइल है, सॉइल में जो आपको मिनरल्स है आपको एक जगह से दूसरी जगह आपको डिफरेंट मिल जाएगा। कहीं पे आपको ब्लैक मिलता है, कहीं पे आपको ब्राउन मिलता है, कहीं पे आपको रेड मिलता है, कहीं पे आपको येलो मिलता है। तो different different type of soil मिलते हैं। ये जब हम पढ़ेंगे ना B Z B B Y C T one three three पढ़ेंगे, यानी botany का जो वन थ्री थ्री वाला कोड है, इसमें आपको सारे टाइप ऑफ सॉइल्स आपको पढ़ने को मिलेंगे। खैर अभी हम जो पढ़ रहे हैं इस पे फोकस करते हैं। Then देखिए क्या है, तो बहुत सारे जो न्यूट्रिएंट्स हो गए आपके, सॉइल्स लैकिंग न्यूट्रिएंट्स हो गए, आपको ये सारे आपको अलग-अलग जगह पे मिलेंगे, ठीक है। अब क्या है कि मान लीजिए कि आपका जो सॉइल है न्यूट्रिशन खो देता है, तो उसमें आपको क्या है फर्टिलाइजर वगैरह ऐड करना पड़ता है कि नहीं करना पड़ता है, तो फर्टिलाइजर आप ऐड करोगे। Then उसके बाद आपका क्या है, बहुत सारे क्लाइमेट और वेदर भी डिपेंड करते हैं चेंजेस। अगर क्लाइमेट और वेदर अगर चेंज होता रहेगा टाइम टू टाइम, तो उससे क्या है आपको एक तरीके से जो एक क्लाइमेट मिलना चाहिए, एनवायरनमेंट मिलना चाहिए, कि उसको हैबिटेट मिलना चाहिए किसी ऑर्गेनिज्म को ग्रो करने के लिए, चाहे प्लांट ही क्यों ना हो आपका, तो वो एक एक्चुअल एनवायरनमेंट, एक एक्चुअल हैबिटेट में ही ग्रो कर पाता है। Then उसके बाद यहाँ पे आप ऐसे क्यों देख सकते हैं, यहाँ पे डिस्क्राइब करना है, बहुत छोटा सा है थर्टी वर्ड्स में, इसमें डिस्क्राइब क्या करना है, significance of physical components of an environment. तो कौन कौन से आपके क्या हो गए फिजिकल कंपोनेंट्स हो गए, तो आपके जितने भी BIOTIC हो गए कंपोनेंट्स हो गए ना, वो फिजिकल कंपोनेंट्स यानी significance of physical components in an environment, यानी जो एक तरीके से किस तरीके से सिग्निफिकेंस होता है, तो BIOTIC आपके जितने भी आपके ना कंपोनेंट्स हो गए उनका फिजिकल कंपोनेंट्स के साथ सिग्निफिकेंस होता है ना, सिग्निफिकेंस ऑफ एन एनवायरनमेंट। तो यहाँ पे आप इस तरीके से डिस्क्राइब कर सकते हैं। इसमें आप लिखोगे क्या, लिखोगे क्या, तो इसमें आप लिख सकते हैं the physical component set the condition for survival of the biotic component, ठीक है। जो फिजिकल कंपोनेंट है वो एक तरीके से फिक्स करता है, सर्वाइवल कंडीशन बनाता है, सर्वाइवल कंडीशन क्रिएट करता है किसके लिए, कंडीशन क्रिएट करता है किसके लिए, तो BIOTIC कंपोनेंट्स के लिए। BIOTIC कंपोनेंट्स कौन-कौन से हो गए, तो आपके जितने भी प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए और आपके माइक्रोब्स हो गए, इन सभी के लाइफ को पॉसिबल बनाता है फिजिकल कंपोनेंट्स, ठीक है। Then उसके बाद देखिए क्या है, यहाँ पे एक्सप्लेन करना है brief the significance of the environmental for life, ठीक है। एनवायरनमेंट किस तरीके से एनवायरनमेंट लाइफ के लिए जरूरी है, सिग्निफिकेंस है, है ना। तो ब्रीफली डिस्क्राइब करना, थर्टी वर्ड्स में ज़्यादा नहीं, अच्छे से आप कर देना डिस्क्राइब, कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है। तो then उसके बाद देखिए क्या है, अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो आप ऐसा समझ लीजिए कि जैसे कि हमें क्या है, लाइफ सपोर्टिंग एलिमेंट्स क्या क्या चीज़ चाहिए होता है। हमें जैसे सांस लेने के लिए हवा चाहिए होता है, खाने के लिए खाना चाहिए होता है, पीने के लिए पानी चा-, चाहिए होता है, रहने के लिए शेल्टर चाहिए होता है, या फिर नेचुरल बहुत सारे जो आपके जो रिसोर्सेज है उनका हम यूज़ करके हम क्या है अपने लाइफ को पॉसिबल बना पाते हैं ना। तो ये सारे क्या है सिग्निफिकेंस है हमारे एनवायरनमेंट का हमारे जीवन में, ठीक है। फिर उसके बाद ह्यूमन एनवायरनमेंट रिलेशनशिप के बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए ये वाला जो टॉपिक है, जैसे कि अभी हमने प्रीवियस सेक्शन में पढ़ा, क्या पढ़ा कि ऑल लिविंग बीइंग जो है डिपेंडेंट है अपने immediate surrounding for the sustenance and survival, ठीक है। मतलब एक तरीके से BIOTIC डिपेंडेंट है आपके अबायोटिक रिसोर्सेज पे, है ना, अबायोटिक रिसोर्सेज पे डिपेंडेंसी है, है ना। तो ये डिपेंडेंसी जो है उनके सर्वाइवल का, आ, वो क्या है, हमने पिछले आ, क्या कहते हैं टॉपिक में पढ़ा, पिछले सेक्शन में पढ़ा हमने। तो यहाँ पे क्या है आपका ह्यूमन एनवायरनमेंट रिलेशनशिप की बात करें, यानी ह्यूमन का एनवायरनमेंट के साथ किस तरीके का रिलेशनशिप होता है, किस तरह का रिश्ता नाता होता है। तो आप तो ऐसे समझ ही सकते हैं जैसे कि अदर ऑर्गेनिज्म का अबायोटिक रिसोर्सेज अपने फिजिकल कंपोनेंट्स के साथ रिलेशनशिप होता है, बिल्कुल उसी तरीके से ह्यूमन का भी होता है। अगर हम बात करें हिस्ट्रीज की बात करें तो आपकी ह्यूमन सिविलाइजेशन जब से हुआ तो कई सारे आपके पहले सिचुएशन क्रिएट हुए हैं। पहला सिचुएशन जो है ह्यूमन बीइंग जो है एडजस्ट और एडप्ट करा अपने जो प्रिवेलिंग एनवायरमेंटल कंडीशन है, ठीक है। अगर वो एनवायरमेंटल कंडीशन में वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, एडप्ट नहीं कर पाएंगे खुद को, तो सिंपली वो क्या है, मारे जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे लिखा भी है those who not adapt और एडजस्ट, तो वो क्या हो जाता है, परिष्ट हो जाते हैं, यानी मारे जाते हैं, ठीक है। तो उनको एडजस्ट करना बहुत जरूरी होता है। दूसरा आपका क्या है, similar situation can be observe among the plant. हाँ, ऐसा ही सेम सिचुएशन आपका प्लांट और एनिमल के साथ भी होता है। एंड उसके बाद ह्यूमन सिविलाइजेशन प्रोग्रेस जो है एक तरीके से पीपल ने क्या करा, डेवलप करा, नॉलेज को डेवलप करा, स्किल को डेवलप करा, टेक्नोलॉजी को डेवलप करा, सब्जुगेट नेचर, है ना। तो ये सारी चीज़ें को क्या है एक तरीके से डेवलप करने के बाद आज हम इस कंडीशन पे इस लायक पहुंचे हैं जैसे कि एक तरीके से हम नेचर के अधीन हो चुके हैं। एक तरीके से सब्जुगेट कहा गया ना, तो सब्जुगेट का मतलब होता है अधीन, है ना। तो आ, हम क्या है बिना नेचर के इंटरफेरेंस के हम क्या है सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। अगर नेचर हम पे इंटरफेयर कर रहे तभी हम सर्वाइव कर पा रहे हैं। जो उनके अबायोटिक रिसोर्सेज हैं, फिजिकल रिसोर्सेज है, कंपोनेंट्स हैं, उन्हीं के कारण हम सर्वाइव कर पा रहे हैं। Then happen faster and renaissance, क्या लिखा है ये, रेनेसेंस एंड इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। तो यानी जो आपका जो आपका लगातार जो आपका क्या है आ, आपका इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, it is improvise the standard of as well as human made life comfortable. और क्या है, लगातार हम अपने ह्यूमन जो जाति है उसके हम लाइफ को कंफर्टेबल बनाने के लिए हम अपने स्टैंडर्ड को इम्प्रूव कर रहे हैं। तो इससे क्या है, एक तरीके से हम साथ साथ एनवायरनमेंट को डैमेज भी करते जा रहे हैं, जो कि एक इररिपेयरेबल है। यानी आज हम भले ही कितना भी आज क्या कहते हैं Environmental Studies पढ़ा लें या फिर क्या कहते हैं एनवायरनमेंट के खिलाफ फाइट कर लें, लेकिन एक तरीके से जो हमने डैमेज पहुंचा दिया है, हमने एनवायरनमेंट को जो डैमेज कर दिया वो इररिपेयरेबल है, उसको हम रिपेयर नहीं कर सकते हैं उस डैमेज को। हमें हमें क्या है, एक तरीके से थ्रेट है हमारी ह्यूमन सोसाइटी पे, उसके सर्वाइवल कंडीशन के ऊपर कि जो प्लेनेट अर्थ है, है ना, उस पे हम किस तरीके से जीवित रहेंगे, कैसे बचेंगे, कैसे नहीं। तो इसे हमें क्या है, एक तरीके से कम से कम डैमेज करना है, कम से कम उसे हमें रोकना है, क्योंकि एक दिन तो सभी का दिन आता है खत्म होने का। Then उसके बाद देखिए, therefore the realise the should be balance in the development and protection of environment, ठीक है। तो एक तरीके से हमें क्या है, हमें एक बैलेंस बनाना होगा। क्या है, बैलेंस बनाना होगा। ये जो आपका डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट बिना अर्थ को एक तरीके से नुकसान पहुंचाए नहीं किया जा सकता है। अब प्रोटेक्शन को बैलेंस करके चलना पड़ेगा, ठीक है। अभी मैंने जो वर्ड बोला था कि अंत सबका एक दिन ना एक दिन आता है, एक अर्थ, अर्थ है जो हमारा अर्थ है, अर्थ का भी एक दिन अंत होगा, हमारा भी एक दिन अंत होगा, सबका एक दिन अंत होता है, तो वो तो पॉसिबल है, उसकी पॉसिबिलिटीज पूरी है, है ना। लेकिन हम बात करें जो डेवलपमेंट है, हम उसे क्या है, उसके अंत को थोड़ा सा कम कर सकते हैं, हम रोक सकते हैं। आज है कि हम डेवलपमेंट जो कर रहे हैं, हम अपने जो लाइफस्टाइल में जो सुधार कर रहे हैं, इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, उसको साथ में लेके चले, साथ साथ हम उन प्रोटेक्शन की बात करें, ठीक है। अगर आपने गिलास भर के पानी पी लिया तो वापस से आपको गिलास में पानी भरना है, तो उसका भी हमें खासकर ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीजों को आपको क्या है, आपको एक तरीके से एक अप्रोच लेके चलना होगा, ठीक है। और ये बेस्ट एक्सप्रेस करता है कौन सा टर्म, तो आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो एकदम बहुत बढ़िया से इस पे फिट बैठता है कि हम किस तरीके से डेवलपमेंट और साथ साथ प्रोटेक्शन कर सकते हैं, है ना। तो देखिए क्या है, इसको हम नेक्स्ट सेक्शन में डिटेल में पढ़ेंगे। तब तक यहाँ पे कुछ ऐसी कुछ आइडियोलॉजी है, कुछ फिलोसफीज है, उसके बारे में हम समझने की कोशिश करते हैं जो कि ह्यूमन एनवायरनमेंट और के साथ जो रिलेशनशिप है वो बताती है। एक आपका डिटर्मिनिज्म हो गया, एक पॉसिबलिज्म हो गया और एक हो गया एनवायरमेंटलिज्म। तो देखिए क्या है आपका डिटर्मिनिज्म की बात करें, जो कॉन्सेप्ट है ये आपका German philosopher geographer Friedrich Ratzel जो है इन्होंने दिया है। इन्होंने जो एक्सपेंड किया इस टर्म को, ये एक और साइंटिस्ट हैं, इनका नाम था एल्सवर्थ हंटिंगटन, ठीक है। इन्होंने इसे इसी टर्म को एलोबरेट करा, एकदम बढ़ा चढ़ा के थोड़ा सा लिखा। तो देखिए क्या है, आपको हमेशा मालूम होना चाहिए कि कभी भी आप ह्यूमन क्या क्या कहते हैं एनवायरनमेंट को कंट्रोल कर सकता है क्या, human can control control their environment, can human their environment, ठीक है। तो क्या ह्यूमन क्या है एनवायरनमेंट को कंट्रोल कर सकता है क्या? पॉसिबिलिटीज है, एक हद तक मैं मान सकता हूं कि चलो हाँ भाई कर लिया, बट क्या है हमेशा के लिए क्या है एनवायरनमेंट को कंट्रोल नहीं कर सकता। सिंपली आप ऐसा मान लीजिए, अगर हमने करने की कोशिश भी की है तो आपने तो देखा ही है बहुत सारे ऐसी ऐसी आपदाएं आई हैं जिससे कि बहुत लोगों को Natural Climates का अभी भी हमें सामना करना पड़ता है। भूकंप और फ्लड और ये क्या कहते हैं अर्थक्वेक जैसी जो चीजें हैं, ये सारी चीजें तो नॉर्मल सी हो चुकी है, है ना। तो यानी नेचर कंट्रोल करता है ह्यूमन को, है ना। अर्थ मेड ह्यूमन, यानी जो ह्यूमन जो बना है वो अर्थ के द्वारा बना हुआ है, अर्थ ह्यूमन ने अर्थ को नहीं बनाया। ये बात क्या है, ये बहुत सारे जो ये जो कॉन्सेप्ट जो है डिटर्मिनिज्म वाला जो कॉन्सेप्ट है, ये जो इन्होंने दिया एक प्रिंसिपल होता है ना, जैसे कि अगर मैं बात करूँ एक प्रिंसिपल, एक सिद्धांत है कि, कि जो आपके जो क्या कहते हैं ह्यूमन है, वो ह्यूमन क्या है इंडिपेंडेंट नहीं है, है ना। वो किस पे डिपेंड करते हैं, किस पे रिलाई करते हैं, तो अपने नेचर पे रिलाई करते हैं। तो नेचर कंट्रोल करता है ह्यूमन को, human doesn't control their nature, ठीक है, ऐसा आप समझ लिया। Earth made environment and then उसके बाद इसे हम क्या है एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म कहते हैं, इसी को हम एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म कहते हैं। जो वर्ड लिखा गया ना, ये जो अप्रोच होता है जो कि कॉन्सेप्ट बताता है नेचुरल नेचर कंट्रोल ह्यूमन, और जो अर्थ है आपका वो अर्थ सॉरी ह्यूमन जो है आपका वो अर्थ द्वारा बनाया गया है। तो एक तरीके से ये जो एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म को ये क्या है एक्सप्लेन करता है। इस अप्रोच के को अगर हम बात करें तो ह्यूमन बीइंग जो है वो लार्जली इन्फ्लुएंस्ड बाय नेचर, क्या है नेचर के द्वारा ह्यूमन बीइंग क्या है इन्फ्लुएंस्ड है। अगर आसपास हम जितने भी देखें पेड़ पौधे पहाड़ नदी हवा पानी जितने भी सारी चीजें हैं वो सारे क्या है नेचुरल रिसोर्सेज है भाई, नेचुरल एनवायरनमेंट का पार्ट है। और नेचुरल एनवायरनमेंट में हम भी रिलाई करते हैं, एक तरीके से डिपेंडेंट है, है ना। अगर ये सारी चीजें अगर हमें ना मिले तो हम क्या है एक दिन भी सर्वाइव ना कर पाए। तो ये सारी चीजें जो हैं एक तरीके से ह्यूमन बीइंग को एक तरीके से बताती है, समझाती है अपने एनवायरमेंटल चीज़ों के बारे में। कई एस्पेक्ट्स हैं ह्यूमन लाइफ के, जैसे कि फिजिकल हो गया आपका health and wellbeing, social, economic and political, ethical, aesthetic, not only dependent on but are dominantly controlled by the physical environment, ठीक है। तो ये सारी जो चीजें हैं इनफैक्ट इसमें बताया गया कि जो डिटर्मिनिज्म क्या कहता है कि जो ह्यूमन बीइंग जो है वो क्या है रिस्पॉन्सिबल है, आ, क्या कहते हैं रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, तो यहाँ पे जो आपकी ये, ये क्या क्या कहते हैं बहुत सारे जो एस्पेक्ट्स हो गए, जैसे फिजिकल हो गया, फिजिकली अगर बात करें हेल्थ हो गया, वेलबींग, या फिर सोशली या इकोनॉमिक या पॉलिटिकल या एथिकली, ये भले ही हो सकते हैं कि डिपेंडेंट ना हो, है ना, नेचुरल एनवायरनमेंट, बट जो dominantly control by physical environment, ये सारे फिजिकल एनवायरनमेंट द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से डिटर्मिनिज्म को डिफाइन किया गया है। एंड उसके बाद आपका आता है पॉसिबिलिज्म वर्ड। ये देखिए क्या है, ये फ्रेंच हिस्टोरियन थे जिसका नाम था लुसियन फैब्रे नाम था। इन्होंने फैब क्या सॉरी पॉसिबिलिज्म को के अप्रोच को डिफाइन करा है। उन्होंने बताया कि जो स्टडी है, जो हम एनवायरमेंटल रिलेशनशिप के बारे में पढ़ते हैं, ह्यूमन एनवायरमेंटल रिलेशनशिप को, एक तरीके से offshoot of criticism of environmental determinism, ठीक है। यानी एक तरीके से ऑफ शूट कहते हैं ना, वो तना होता है ना जो पौधे के साइड से इस तरीके से तना निकल जाता है, तो एक तरीके से ये क्रिटिसिज्म हुआ ना एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म का, है कि ये जो ह्यूमन एनवायरमेंट का जो रिलेशनशिप है वो एक तरीके से ऑफ शूट, यानी एक तरीके से ह्यूमन भी तो पे भी तो एनवायरमेंट रिलाई करता है, करता है क्या, है? सिंपल सी बात है, अगर आज हम क्या है ह्यूमन अगर पॉल्यूट करना बंद कर दे तो एनवायरनमेंट हमारा स्वस्थ रहेगा, हेल्दी रहेगा, है ना, एक तरीके से एक बढ़िया एटमॉस्फेयर का निर्माण होगा। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम क्या है अपने एनवायरनमेंट को गंदा कर रहे हैं, एक तरीके से नुकसान पहुँचा रहे हैं, है कि नहीं? तो एक तरीके से इस रिलेशन जो हमने डिटर्मिनिज्म जो पार्ट पढ़ा, डिटर्मिनिज्म में क्या कह रहा था आपका कि ह्यूमन जो है कंट्रोल, ये नेचर जो कंट्रोल करता है ह्यूमन को, लेकिन यहाँ पे तो ह्यूमन भी तो कंट्रोल कर रहा है नेचर को, तो एक तरह से क्रिटिसाइज करता है एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म को। जो एवोल्यूशन हो रहा है ह्यूमन और एनवायरमेंट रिलेशनशिप का, वो influence by the advance in science and technology. जिस तरीके से हमारे पास क्या है, आ, हम विज्ञान के क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं, तकनीकी के क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं, है ना। तो एक तरीके से जो पॉसिबिलिज्म जो है इंडिकेट करता है, ये जो फिजिकल एनवायरमेंट जो है passive and human being is active agent at the liberty to choose the wide range of environmental possibilities. तो एक तरीके से जो पॉसिबिलिटीज वाली जो बात हो रही है यहाँ पे, पॉसिबिलिज्म की जो बात हो रही है, ये जो फिजिकल एनवायरनमेंट क्या है आपके लिए एक तरीके से पैसिव है ये, है ना। पैसिवली क्या है और ह्यूमन बीइंग क्या है, एक्टिवली एजेंट है जो कि लिबरेट कर रहा है to choose the wide ranges of environmental possibility, यानी जो पॉसिबिलिटीज के जो अलग अलग रेंजेस हैं उसमें एक तरीके से ह्यूमन बीइंग जो है एक एक्टिव एजेंट का काम कर रहा है ना। तो यहाँ पे देखिए क्या है, अकॉर्डिंग टू दिस अप्रोच, इस अप्रोच के अकॉर्डिंग क्या है कि जो पैटर्न है ह्यूमन बीइंग की एक्टिविटीज का, जो रिजल्ट उसका होता है, यानी initiative and mobility of human being operating the natural framework, है ना। यानी जहाँ से वो क्या है, मोबिलिटी यानी ह्यूमन का एक जगह से दूसरे जगह जाना है ना, प्रवास करना है ना, एक तरीके से ऑपरेट करता है एक तरीके से नेचुरल फ्रेमवर्क को, है ना। However, it was agreed upon the possibility that human lack abilities to fully tame uh, the nature and not always victorious over it, है ना। तो यहाँ पे जो एक बात लिखी गई है, ऐसा समझ सकते हैं कि अ, यहाँ पे देखिए क्या लिखा है कि however it was agreed upon the possibilities that human lack the abilities. ये बात तो ठीक है कि भाई ह्यूमन के पास जो है एबिलिटीज की कमी है, है ना, वो एक तरीके से नेचर को वश में कर, टेम यानी वश में कर पाना है ना, किसी चीज़ को नेचर को वश में कर पाने में अकामयाब है, बट क्या not always victorious over it, और क्या है उस पर जीत भी नहीं हासिल कर पाता है। कभी कभी ऐसे ऐसे आपके जो एनवायरमेंटल कंडीशन हो जाते हैं जिसपे क्या है कि इंसानों का बस नहीं है उसके ऊपर, है ना। हम क्या है कि जैसे कि अगर कोई मर रहा है व्यक्ति, है ना, डाई कर रहा है, तो क्या हम उसको मरने से रोक सकते हैं? हाँ, उस पर हम क्या अभी तक रिसर्च चल रहा है उस चीज़ को, तो अभी तक हमने क्या है विक्ट्री वगैरह पा, पा नहीं पाए, है ना। एक समय आता है कि कोई बूढ़ा होता है व्यक्ति, देन उसके बाद मर जाता है, है ना। तो एक तरीके से जो नेचर है, नेचर जिस तरीके से अपने आप को ऑपरेट करती है, उससे हमें अभी हम विक्ट्री नहीं पाए पा पाए हैं, बट एक तरीके से हम जो हमारे जो साइंस हो गए, है ना, एकेडमिक कॉपरेशन विथ नेचर, है ना, एक तरीके से क्या कहते हैं, हमने कई मायनों पे एक्टिवली हमने इम्पैक्ट डाला अपने एनवायरनमेंट में। देन यहाँ पे लिखा है कॉपरेशन विथ नेचर, किस तरीके से हम क्या है इस चीज़ का हम यूज़ करके किस तरीके से हम कॉपरेट कर सकते हैं नेचर के साथ, यानी म्यूचुअल इंटरेक्शन कर सकते हैं, है ना।
ह्यूमन बीइंग और एनवायरनमेंट का, है ना, कि भाई ऐसा ना हो कि सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बीइंग अपना फायदा पहुंचा रहा है और अपने पर्यावरण को, नेचर को नुकसान पहुंचा रहा है, है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। म्यूचुअल रिलेशनशिप होना है, तुम भी फायदा लो और हम तुम्हें भी फायदा देंगे। तो कुछ इस तरीके का हमें कंडीशन, एक, एक ऐसा एनवायरनमेंट डेवलप करना है। देन उसके बाद एनवायरमेंटलिज्म और इकोलॉजिकल अप्रोच की बात करें तो ये जो अप्रोच है ये बेस्ड किसके ऊपर है, तो कुछ बेसिक प्रिंसिपल है इकोलॉजी के। हम बात करें स्टडी ऑफ म्यूचुअल इंटरेक्शन, यहीं पे बात खत्म हुई थी ना म्यूचुअल इंटरेक्शन की। अब देखिए क्या एनवायरमेंटलिज्म में आपका म्यूचुअल इंटरेक्शन आ जाता है। देखिए क्या है कि जो ऑर्गेनिज्म हो गया, फिजिकल एनवायरनमेंट हो गया, एक तरफ क्या है कि जो इंटरेक्शन जो होता है ऑर्गेनिज्म का वो, अ, क्या होता है, किसी ना किसी गिवन इकोसिस्टम में होता है जो आपके आसपास मौजूद है, है ना, पारितंत्र हो गया उसमें आपका होता है। Then approach describe human being is an integral part of the nature, और ये जो अप्रोच है क्या डिस्क्राइब करता है कि भाई जो ह्यूमन बीइंग है वो इंटीग्रल पार्ट है नेचर का, अपने एनवायरनमेंट का। तो ह्यूमन बीइंग जो है आपका मोस्ट स्किल्ड एंड इंटेलिजेंट है, है ना। यूनिक रोल उनको दिया गया है कि प्ले कर सके, एक रोल प्ले करे अपना, कि वो क्या है एनवायरनमेंट को मेंटेन कर सके, नेचुरल एनवायरनमेंट को केयर कर सके, हेल्दी एंड प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिविटी बढ़ा सके, है ना, एनवायरनमेंट को एक बढ़िया, एक स्वच्छ एनवायरनमेंट क्रिएट कर सके, है ना। यही अप्रोच जो है एम्फेसिस की जाती है on wise and restrained use of natural resources of application appropriate environmental management programs, ठीक है, कि किस तरीके से हम वाइसफुली अपने एनवायरमेंटल रिसोर्सेज का यूज करें, किस तरीके से हम अप्लाई करें अप्रोप्रिएट एनवायरमेंटल मैनेजमेंट प्रोग्राम्स को, है ना, एक प्रोग्राम वगैरह चलाएं जिसके थ्रू क्या है कि हम अपने एनवायरनमेंट को किस तरीके से हम म्यूचुअली क्रिएट कर रहा है, म्यूचुअली इंटरेक्शन हो उन दोनों के बीच में, है ना, uh, दोनों को फायदा हो, इस तरीके से हम हमें क्रिएट करना है। तो बहुत सारी ऐसी पॉलिसीज स्ट्रेटेजीज हो सकती हैं, है ना। तो बेसिक प्रिंसिपल बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे हमें ध्यान देना चाहिए। देन उसके बाद हम आ जाते हैं एस ए क्यू टू पे। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है तो देखिए, देखिए यहाँ पे कह रहा है the approach of determinism is based on the concept of, तो कौन से कॉन्सेप्ट पे डिपेंडेंट है ये, तो यहाँ पे आपको मालूम होगा, मैंने बता दिया था कि जो नेचर क्या है, नेचर कंट्रोल कंट्रोल ह्यूमन, क्या है, नेचर क्या करता है, कंट्रोल करता है ह्यूमन को। और, और आपका क्या हो गया, आ, दूसरा आपका क्या हो गया, आ, आपका दूसरा हो गया अर्थ मेड ह्यूमन, और जो अर्थ द्वारा जो क्या है ह्यूमन को बनाया गया है। तो ये जो आपका जो डिटर्मिनिज्म का जो अप्रोच है वो आप पे किस पे डिपेंडेंट करता है, तो याद रखना नेचर कंट्रोल ह्यूमन और अर्थ मेड एनवायरनमेंट, ठीक है। दो बार बोला हूं तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डिटर्मिनिज्म आ जाएगा, ठीक है। आपके ऐसे ये क्या कहते हैं, अ, जो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे ना, एमसीक्यूज, उसमें आ सकता है। देन उसके बाद देखिए क्या पॉसिबिलिज्म की बात करें जो इंडिकेट करता है फिजिकल एनवायरनमेंट को, तो फिजिकल एनवायरनमेंट आपका क्या हो गया, तो आपका क्या है फिजिकल एनवायरनमेंट को किस तरीके से आप करता है, तो पैसिवली करता है ना, पैसिव, पैसिव तरीके से, ठीक है, इनडायरेक्टली फिजिकल एनवायरनमेंट करता है। और ह्यूमन बीइंग क्या है, इज द डायरेक्टली यानी एक्टिवली वो एजेंट करता है liberate to choose the between the rise wide ranges of environmental possibility. तो यहाँ पे आप एक्टिव डाल देना, ठीक है, ये भी याद रखना। Then environmental emphasis is on, अभी अभी हमने ये वर्ड पढ़ा था, तो ये इसमें क्या है कि हम वाइसफुली हम यूज कर सकते हैं, वाइस एंड और क्या कर सकते हैं बताइए, रिस्ट्रेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी नुकसान है उसका हम क्या है, एक तरीके से उसकी भरपाई करते हुए हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज का हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद कॉन्सेप्ट समझेंगे हम सस्टेनेबिलिटी एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में। तो देखिए क्या है, या जो ये जो वर्ड है ये आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये फॉर्मली क्या है डिफाइन किया जाता किया गया था आवर कॉमन फ्यूचर में, यानी एक रिपोर्ट जो पब्लिश की गई थी जिसका नाम था आवर कॉमन फ्यूचर, यानी हमारा मतलब एक तरह का भविष्य कह सकते हैं ना, हमारा कॉमन भविष्य जो है उसके बारे में ये जो एक टाइटल दिया गया था इस रिपोर्ट को, जिसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो कॉन्सेप्ट है उसका मेंशन किया गया था। ये जो आउटकम कहाँ से निकला, तो deliberation of the group constituted by the World Commission of Environmental and Development, यानी W C E D. W C E D एक ऐसी संस्थान है जो कि एक तरीके से बुलाई जाती है हर साल, ये वगैरह जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल हो गए हैं ना, ये सारी चीज़ों पे बात की जाती है। देन देखिए समझते हैं हम, तो यहाँ पे जो नॉर्वेजियन प्राइम मिनिस्टर, नॉर्वे जो है, नॉर्वेजियन इन्हें कहते हैं जो नॉर्वे के लोग होते हैं। नॉर्वे भी आपका जो क्लाइमेट चेंजेस पे बहुत अच्छे से वर्क करता है। स्वीडन हो गया, नॉर्वे हो गया, ये स्कैंडिनेवियन जितने भी कंट्रीज हो गए ना, स्कैंडिनेवियन स्कैंडिनेवियन जितने भी कंट्रीज हो गए ना, ये सारे ही आपके क्या है, लेस पॉल्यूटेड कंट्रीज में आते हैं। तो इनमें आपका क्या है, बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट को लेके डिस्कशन वगैरह चलता रहता है। तो स्वीडन हो गया, नॉर्वे हो गया, फिनलैंड हो गया, ये सारे आपके क्या हैं, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कहलाते हैं। तो देखिए क्या है, इनमें आपका जो एक नॉर्वेजियन प्राइम मिनिस्टर है जिनका नाम ग्रो हार्लेम था, उन्होंने और ब्रट ब्रटलैंड, ठीक है, तो इनका नाम है ब्रटलैंड कमीशन बनाया उन्होंने, उसमें डिफाइन किया गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट को कि ये जो डेवलपमेंट है वो इन्वॉल्व किसे करता है। तो देखिए क्या है, इस वर्ड को आप बिल्कुल याद रखिएगा, और अगर आंसर आ गया तो आ गया, अगर नहीं आता है तो आप ऐसा समझिएगा जब आपके क्या कहते हैं एमसीक्यूज में होगा तो आपको इसी तरीके का वर्ड आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो देखिए क्या है, इसमें लिखा है meeting the need present generation, यानी हमें क्या है प्रेजेंट के जनरेशन को जो आज की जो मतलब जो नीड है उसको हमें आज मिलाना है, एंड विदाउट कॉम्प्रोमाइजिंग, बिना हमें समझौता किए उसकी क्या है एबिलिटी जो है उसे फ्यूचर जनरेशन तक प्रोवाइड करना है, है ना, to meet their own needs, वो अपनी नीड्स को पा सकें। ऐसी हमें क्या है एक एबिलिटी प्रोड्यूस करनी है, एक बनाना एक कॉम्प्रोमाइज ना हो, है ना, बिना कॉम्प्रोमाइज करे फ्यूचर जनरेशन को आज का हमें यूज करना है। तो ये इन्होंने कहा था कि इन्होंने कहा था ग्रो हार्लेम ने कहा था। देन उसके बाद ये क्या है, ये जो डेफिनेशन है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का इनिशिएट हुआ एंड लॉट ऑफ डिबेट, और इसके बाद तो काफी सारी डिबेट देखने को मिले, जैसे कि एक टर्म हो गया नीड, तो नीड हो गया, डेवलपमेंट हो गया, है ना, उसको डिफाइन नहीं करा गया प्रॉपरली इस रिपोर्ट में कि भाई नीड की बात करें तो किस नीड की बात करें, यानी कैसी प्रेजेंट की नीड हो सकती है हमारी, है हम क्या कर सकते हैं। डेवलपमेंट की बात करें तो क्या डेवलपमेंट है, इस रिपोर्ट में डिफाइन नहीं किया गया था। तो देन उसके बाद देखिए क्या है आपके, क्या है place to place, person to person, जो आपके, अ, क्या है ये सारे जो वर्ड्स हैं इनकी मीनिंग आपको अलग-अलग मिलेगी। अगर मैं बात करूं, मेरे को अगर दो वक्त की रोटी मिल जाए, है ना, दो वक्त का खाना, तो ये मेरे लिए नीड है। किसी को, अ, क्या कहते हैं रहने के लिए घर मिल जाए, रहने के लिए हाउस मिल जाए, तो वो उसकी नीड है। किसी को सोने के लिए बिस्तर मिल जाए तो वो उसकी क्या है, नीड है, ठीक है। तो यानी नीड क्या है, डिफरेंट पर्सन क्या है, पर्सन टू पर्सन क्या हो सकती है, place to place, person to person क्या हो सकती है, अलग हो सकती है। सिमिलरली जो डेवलपमेंट है वो भी आपका प्रॉपरली डिफाइन नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अगर मैं बात करूं, जैसे कि हमने कई बार अपने जियोग्राफी की बुक पढ़ी होगी, अ, नाइन्थ और टेंथ क्लासेस में, तो उसमें आपका एक डेवलपमेंट वाला जो वर्ड आया था जो डैम से रिलेटेड आया था, कि जब डैम जो बनता है आपका एक तरीके से काफ़ी इससे क्या है आपको इसमें फ़ायदा मिलता है, एडवांटेजेस देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपका, अ, पन बिजली यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिक हो गया, आपका फिशरीज हो गया, फिर क्या कहते हैं इरिगेशन हो गया, बहुत सारी ऐसी ऐसी आपको क्या एडवांटेजेस देखने को मिलते हैं डैम से, लेकिन नुकसान भी आपको देखने को मिलता है। तो ये सारे आपके क्या है डेवलपमेंट है, ये सारी चीज़ डेवलपमेंट है। बाकी अगर इनसे जो नुकसान होने वाले हैं, जैसे कि वहाँ पे आपको क्या है माइग्रेशन करना पड़ता है, है ना, विस्थापन करना पड़ता है लोगों का, उसके बाद आपको क्या है, आ, फॉरेस्ट सिंक हो जाता है, है ना, green house, green house gas release होता है, ग्रीन हाउस गैस रिलीज होता है। तो एक तरीके से मान लीजिए कि अगर किसी के लिए कोई चीज़ विकास है तो किसी के लिए वो चीज़ विकास नहीं हो सकती। सभी के लिए एक तरीके से डेवलपमेंट के जो स्केल है, डेवलपमेंट का जो स्केल है वो अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। अगर कोई अपने लिए कार खरीद ले है तो वो उसके लिए एक डेवलपमेंटल स्केल है। अगर कोई अपने लिए बाइक खरीद ले तो वो उसके लिए डेवलपमेंटल स्केल है। किसी को दो वक्त की रोटी मिल जाए तो वो उसके लिए डेवलपमेंट है। किसी को आ, क्या कहते हैं आ, महीने भर का रोजगार मिल जाए, एम्प्लॉयमेंट मिल जाए तो उसके लिए डेवलपमेंटल स्टेज है, ठीक है। तो एक तरीके से डेवलपमेंट जो है उसको हम प्रॉपरली डिफाइन नहीं कर सकते और इसमें तो रिपोर्ट में डिफाइन किया ही नहीं गया था। तो रिपोर्ट एक्सप्लेन करता है डेवलपमेंट जो है एज समथिंग पीपल, किसी भी एक पीपल के लिए वो क्या हो सकता है जिससे कि वो अपने लाइफ को इम्प्रूव कर सकता है। तो ये आप कह सकते हैं बेस्ट डेफिनेशन हुआ, है ना, कि डेवलपमेंट हम किसे कहेंगे जिससे कि उसकी लाइफ में क्या है आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिले, वो आपका डेवलपमेंट हो गया। Therefore it becomes the enable, क्या अमेनेबल टू वेराइड इंटर, क्या है ये, uh, क्या लिखा है ये, uh, amenable to varied interpretation, uh, a more precise definition with the clearly spelled out goals remain elusive। ठीक है, तो एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा आपका एक बढ़िया एक कह सकते हैं ये डेफिनेशन दिया गया है ना। ऐसा नहीं है कि, और ये देखिए क्या है, मो-, मोर प्रिसाइज अगर इसका डेफिनेशन को अगर हम लें तो एक clearly spelled out goals remains क्या है, इल्यूसिव। इल्यूसिव कहने का मतलब इल्यूजन, एक तरीके से आपको नकली सा दिखेगा, है ना। अम, एक धारणा एक तरीके से कहेंगे ना, अगर हम सच में एक प्रॉपर सस्टेनेबल डेवलपमेंट को फॉलो करने जाए तो वो भी चीज़ें क्या है, संभव नहीं है। देन उसके बाद देखिए क्या है, हरमन डेले, डेली जो है एक इकोलॉजिकल इकोनॉमिस्ट हैं, वो रेफर करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट को एज एन ऑक्सीमोरॉन। ऑक्सीमोरॉन क्या होता है, तो देखिए ऑक्सीमोरॉन एक फिगर है, स्पीच, फिगर ऑफ स्पीच है, जिसमें क्या है, combine two usually contradictory terms into the complex paradox. क्या है पैराडॉक्स आपके क्या होते हैं, सिंपली आप ऐसा समझ लीजिए कि आपका जो, अ, विरोधाभास जैसे हो गया ना, बिटर स्वीट, प्रिटी अगली, है ना, विरोधाभास की तरह है ना, ऑक्सीमोरॉन जि-, जिसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करें, विरोध-, विरोधाभास की, की तरह है। एक तरफ तो हम क्या है रिसोर्सेज का यूज भी कर रहे हैं, है ना, और हम दूसरी तरफ ये भी चिंता कर रहे हैं कि भाई वो, वो क्या कहते हैं जनरेशन के लिए, जो फ्यूचर की जनरेशन है उनके लिए भी हमें क्या है बचा के चलना है। तो ऐसा थोड़ा सा पॉसिबिलिटीज कम है, क्योंकि एक समय तो आएगा ना ऐसा कि जब हम एनवायरनमेंट का ये रिसोर्सेज का, अ, बहुत ही ज़्यादा यूज़ कर लेंगे तो फ्यूचर की जनरेशन के लिए कुछ नहीं बचेगा, है कि नहीं, सिंपली। तो एक तरीके से ये क्या है ऑक्सीमोरॉन कहते हैं, जिसे, अ, पैराडॉक्स कह सकते हैं, या फिर एक विरोधाभास जो शब्द होता है, अ, उस, उसके लिए हम इसका ऑक्सीमोरॉन का यूज करते हैं। तो एक ऑक्सीमोरॉन, अ, है एक तरीके से। देन बात करें डेफिनेशन ऑफ डेवलपमेंट की, तो इज नॉट प्रिसाइज, ये प्रिसाइज भी नहीं है एक तरीके से, है ना। कैसे प्रिसाइज नहीं है, तो it more in favour of nature conservation than on building road, factories, industries etcetera. ठीक है, अगर हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो डेवलपमेंट का मतलब ये इस तरीके से फेवर नहीं करती कि हमें क्या है, अ, नेचर का कंजर्व, कंजर्वेशन कराना। हाँ, अगर मान लीजिए कि अभी हम डेवलपमेंट के बारे में सुनते हैं तो आपके दिमाग में क्या आता है, आपके दिमाग में तो ये आता है कि भाई रोड का बिल्डिंग होना, बिल्डिंगें बनना, अ, क्या कहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर्स में डेवलपमेंट होना, फैक्ट्रीज, रेल वगैरह, बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं वो आपके दिमाग में आता है कि भाई डेवलपमेंट है। लेकिन आपको कभी ऐसा लगता है कि भाई उस जगह पे क्या है वीरान भूमि थी, एक क्या कहते हैं नॉन इरिगेटेड लैंड था, वहाँ पे हमने जंगल बना दिया, है ना, तो वैसा आपके दिमाग में नहीं आता है। सिंपल सी बात है, ये ऐसा हम क्या है डेवलपमेंट का मतलब लगभग लगभग हम यही समझते हैं। तो एक तरीके से, अ, ये जो डेफिनेशन है डेवलपमेंट का वो बहुत ही ज़्यादा आपको देखने को अलग दिख रहा है। अगर हम ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी की बात करें तो अगर, अ, क्या कहते हैं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में आपका डेवलपमेंट का मीनिंग दे रखा है स्टेज या फिर एडवांसमेंट, यानी जैसे जैसे हम क्या हो रहा है एडवांसमेंट हम किस चीज़ को मानते हैं, है? कि हम अपनी लाइफ को, हम अपने, अ, क्या कहते हैं लिविंग स्टाइल को हम डे टू डे ईजी बनाते जा रहे हैं, तो वो हमारे लिए क्या हो गया एक तरीके से एक एडवांसमेंट कह सकते हैं। ठीक है, तो पेड़ लगाना किसी के लिए एडवांसमेंट नहीं कहलाता है, है ना, जंगल बनाना, ये सारी चीज़ें एडवांसमेंट में नहीं आता है। तो अलग-अलग आपको मीनिंग देखने को मिलेगा डेवलपमेंट में। यहाँ पे एक ऑक्सफोर्ड की मीनिंग थी। देन हम सस्टेनेबिलिटी की बात करें तो क्या है, कैपेसिटी टू एंड्योर, क्या है, कैपेसिटी टू एंड्योर, कि किस तरीके से हम किसी चीज़ को एक तरीके से हम बचा सकें, उनका एक वाइसफुली यूज़ कर सकें। वर्ड जो सस्टेनेबिलिटी है वो डराइव किस में से होती है, तो एक लैटिन वर्ड है सस्टेनियर, टेनियर यानी टू होल्ड एंड सस मतलब आप, ठीक है, किसी चीज़ को होल्ड करके रखना आपका क्या है, सस्टेनेबिलिटी कहलाता है। डिक्शनरी जो प्रोवाइड करता है मोर मीनिंग टू सस्टेन, जैसे कि आपका हो गया मेंटेन हो गया, सपोर्ट हो गया, एंड्योर हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हैं आपके एक पर्यायवाची हैं, एक तरीके से सिनोनिम्स है इसके सस्टेन के। देन उसके बाद आप देख सकते हैं pointed out by the Mitchell Radcliffe जो है, रेडक्लिफ, उन्होंने सस्टेनेबिलिटी के डिस्कशन में उन्होंने बताया कि ये क्या है, धीरे धीरे आपके क्या over the year most almost imperceptibility to away from the human needs to human rights, ठीक है, क्या है ये ह्यूमन नीड से लेके ह्यूमन राइट्स तक ये एक तरीके से आगे बढ़ता चला जाएगा। आपको देखोगे कि एक तरीके से जैसे कि आज जो ये ह्यूमन नीड है वो कल ह्यूमन राइट्स बन के चला जाएगा, है ना, यानी वो इंसान का अधिकार हो जाएगा। तो एक तरीके से आपको धीरे क्या है लगातार आपको बदलाव देखने को मिलता है ये सस्टेनेबिलिटी वाले जो गोल है। देयरफॉर सस्टेनेबिलिटी जो है वो रेफर करता है which can continue the definitely without the depleting the resources base on which it depend, ठीक है, यानी सस्टेनेबिलिटी जो आपका जो वर्ड है वो क्या करता है, जो प्रोसेस जो चल रहा है लगातार, जिससे हम क्या कर रहे हैं डिप्लेक्ट कर रहे हैं, अपने रिसोर्सेज को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो उस पर ये डिपेंड करता है, ठीक है। एंड देन जो प्रैक्टिकल गोल जो होते हैं हमारे, which our interaction the natural world should be directed, the building sorry the guiding principle sustainability cut across ecological, economical, social and cultural dimension, ठीक है। तो कई ऐसे ऐसे प्रिंसिपल हैं जो कि आपको एक तरीके से यहाँ पे uh, दे रखे। देन उसके बाद आपका एक और चीज है कॉन्सेप्ट जो आप समझ सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेकर। तो इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पे आपके कई सारे ऐसे ऐसे आ, क्या कहते हैं एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर सकते हैं या फिर क्या कहते हैं एक ऑर्गेनाइज किया जाता है बहुत सारे। तो देखिए क्या यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मॉडल ऑफ डेवलपमेंट की बात की गई है, alternative matter model of development, यानी ऐसा चलना है हमें कि ऐसा नहीं कि सिर्फ बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर ही बनाना हमारा गोल हो, हमें साथ साथ पृथ्वी को हरा रखना है, अपने रिसोर्सेज को सेव करना है, इस तरह का भी हमें गोल बना के चलना है। तो देन ये जो डिबेट है आपका, जो ये डिस्कशन है, ये रियो में, ये रियो आपका ब्राजील में है, ठीक है, ब्राजील में है। तो रियो में एक समिट बुलाया गया था नाइनटीन नाइनटी 92 में, ये चीज़ आपने पढ़ा होगा अपने टेंथ के बुक में। तो इसी में आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में different things that different people इसके बारे में बताया जाता है कि भाई इसमें अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग इसका मीनिंग होता है, है ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में। There are three important disciplinary traditionally concerned with the process involving the cap conceptualizing the sustainable development. क्या क्या आपके थ्री डिसिप्लिन है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका एनवायरनमेंट हो गया, आपका सोशल हो गया और आपका इकोनॉमिक हो गया। तो किस तरीके से होता है देखिए, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा पड़ा है ऑन अदर हैंड सोशियोलॉजिस्ट, यहाँ पे नहीं, नहीं पहले ये पढ़ लेते हैं, ये जो डिसिप्लिन है of economic is mainly concerned with growth, ठीक है। जो अब हम इकोनॉमी के बारे में सोचते हैं, हम अपने इकोनॉमिक्स के बारे में, तो हमें अपने क्या कैपिटल, ये पैसे से है ना, पैसा दिमाग में आता है कि भाई हमें किस तरीके से पैसा जनरेट करना है, और उसी से हम क्या मानते हैं कि भाई ग्रोथ हो रही है। एफिशिएंसी या फिर ऑप्टिमम क्या होता है, मान लो कि अगर हमें पैसा जनरेट करना है तो एक तरीके से हमें क्या ऑप्टिमम यूज ऑफ रिसोर्सेज करना होगा, मैंने ज़्यादा से ज़्यादा अपने रिसोर्सेज का यूज करना होगा। अदर हैंड सोशियोलॉजिस्ट का मेनली फोकस होता है कि ह्यूमन नीड जो है and no concept like equity, है ना, यानी एक तरीके से कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं होता है इक्विटी के बारे में, एम्पावरमेंट एंड सोशल कोहेशन, यानी समाज में हम किस तरीके से एकजुटता रख सकें, एम्पावरमेंट कर सकें। तो कई सारे इसके एस्पेक्ट्स हैं। देन इकोलॉजिस्ट की बात करें, ग्रेटेस्ट कंसर्न जताते हैं वो किन पे, तो प्रिवेस्टिंग नेचुरल, प्रिजर्विंग नेचुरल सिस्टम, कि हम किस तरीके से अपने नेचुरल सिस्टम को प्रिजर्व कर सकें, एंड कैरिंग कैपेसिटी, तो एनवायरनमेंट एंड डीलिंग एफिशिएंटी, तो पॉल्यूशन, किस तरीके से हम पॉल्यूशन को हम रोक सकते हैं, है ना। बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ों हैं जिन्हें हमें अडॉप्ट करना चाहिए, समझना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हमने ये क्या है तीनों डिसिप्लिन को अगर हम एक साथ फॉलो करते हैं, economic goal, social goal and environmental goal, तब हमारा कहलाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। याद रखिएगा फूड, शेल्टर, क्लॉथिंग, हाँ, और आपका रिक्रिएशन, कल्चर, ये सारा आपका क्या है सोशल गोल्स हैं, ठीक है, सोशल डिसिप्लिनरी के अंदर आता है, हैं। उसके बाद हम इकोनॉमिक की बात करें तो जितने भी आपके क्या है, प्रोडक्शन हो गया, मैन्युफैक्चरिंग हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, यहाँ पे लिखा तो नहीं है लेकिन मेरे को हल्का हल्का समझ में आ रहा है, ये जितने भी जो डेवलपमेंट रिलेटेड गोल्स हो गए इनमें इकोनॉमी में आता है आपका, है। एनवायरनमेंट की बात करें तो climate, mineral energy, air, land, water, biodiversity, ये सारे जितने फिजिकल कंपोनेंट है ये सारे इसमें आते हैं, है ना। इसमें आपको कुछ इंटरसेक्शन पॉइंट भी मिल जाएंगे, हैं। तो ये इन, अगर हम इन तीनों गोल को, अगर हम तीनों डिसिप्लिनरी को एक साथ ले आते हैं तो देन एक तरीके से हम एक होलिस्टिक मैनर में कहें तो हम इन सभी चीज़ों को एड्रेस कर पाते हैं। ये जो थ्री पिलर है, क्या है, ये थ्री पिलर है आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, याद रखिएगा। देन उसके बाद हम बात करें सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है is an ideal which no societies today have achieved and resembling it, ठीक है। तो एक तरीके से जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल है एक तरीके से आइडियल भी नहीं है कि कोई भी ऐसी सोसाइटी नहीं है हमारे आज के समय में जो इसे क्या है अचीव कर सके, ठीक है। नेवरदलेस एज विद जस्टिस, यानी एक तरीके से न्याय के अनुसार या इक्वालिटी, यानी सबको बराबर मिल जाए रिसोर्सेज, वैसा भी नहीं है। फ्रीडम हो, फ्रीडम हो कि भाई हम क्या है सभी नेचुरल रिसोर्सेज का हम यूज़ कर पाए, ऐसा भी नहीं है। तो एक तरीके से क्या है, it is important to uphold sustain development as we the ideal, यानी a goal of toward which all the human society need to be moving, यानी हमें एक तरीके से एक आइडियल सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेके चलना है, ताकि क्या है कि जितने भी ह्यूमन सोसाइटीज़ में जितने भी लोग हैं उनको सभी को इस चीज़ का फ़ायदा मिल सके, सभी को उनकी ज़रूरतें के अनुसार उनको चीज़ें मिल पाए, यानी उनके जो नीड्स हैं वो पूरी हो सके। देन एग्जाम्पल्स कैसे है, तो एक तरीके से पॉलिसीज बना सकते हैं, एक्शन कर सकते हैं और रिड्यूस कर सकते हैं किसे, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो हो गया आपके, यानी जो शिशु मृत्यु दर होते हैं ना, जो बच-, बच्चे मारे जाते हैं साल भर पहले से, तो वो हो गया आपका। इंक्रीज कर सकते हैं हम क्या, फैमिली प्लानिंग जो अवेलेबिलिटी है कि किस तरीके से हमें पॉपुलेशन, क्योंकि सिंपल बात है कि पॉपुलेशन आपका इंक्रीज होगा तो आपका दबाव किस पे बढ़ेगा, आपके अर्थ पे दबाव बढ़ेगा, आपके रिसोर्सेज पे प्रेशर आएगा। तो हमें क्या है अपने, अ, फैमिली प्लानिंग करके भी चलनी है कि एक तरीके से हमें पॉपुलेशन को भी कंट्रोल करना है, इम्प्रूव करना है हमें एयर क्वालिटी को, है ना, और प्रोवाइड करना है एबंडेंट प्योर वाटर, ठीक है। अगर प्योर वाटर नहीं मिलेगा तो बहुत सारे लोग बीमारी से मारे जाएंगे। तो कहने का मतलब है हमें इन सारी चीज़ों को हमें प्रिजर्व करके रखना है, प्रोटेक्ट करके रखना है इकोसिस्टम को, रिड्यूस करना है सॉइल इरोजन को, ठीक है। हमें क्या है, हाँ, इलीगली हमें किसी तरह का, अ, क्या कहते हैं कंस्ट्रक्शन नहीं करना है जिससे कि आपका, अ, इस तरह की फिनोमेनाज वगैरह, अ, घट जाए। देन उसके बाद हम बात करें रिलीज ऑफ टॉक्सिक केमिकल, क्या है कि हम फैक्ट्री से डायरेक्ट क्या है टॉक्सिक केमिकल को अपने एनवायरनमेंट रिलीज करते हैं, तो उन्हें भी हमें रोकना है। तो एक राइट डायरेक्शन की ओर चलना है ताकि हमारा जो फ्यूचर है वो क्या हो सके गाइस, सस्टेनेबल हो सके। तो बहुत सारे ऐसे ऐसे गोल हैं यहाँ पे लिखे पड़े हैं यहाँ पे जो कि हमारे, अ, फ्यूचर, हमारे सोसाइटीज़ में एक तरीके से बदलाव ला सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या ट्रांजिशन, ये, अ, डिफरेंट डिफरेंट ट्रांजिशन देखने को मिलेगा। एक आपका पहला ट्रांजिशन है क्या, अ, अ, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन, ठीक है। तो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन किस तरीके से ट्र-, इनका फैलाव हो सकता है, देखिए क्या, from a continually growing population to one that is stable. लगातार जो पॉपुलेशन बढ़ रहा है उसको हमें क्या है रोकने की जरूरत है, है ना, स्टेबल करने की जरूरत है। रोकने तो रोक नहीं सकते लेकिन स्टेबल जरूर कर सकते हैं, है ना, स्थिर कर सकते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई एट बिलियन आज हमारी आबादी हो गई तो कल tenth billion, nine billion, ten billion या फिर बीस बिलियन हो जाए, ऐसा नहीं करना। हमें एट बिलियन है तो एट बिलियन पे रोक देनी है आबादी, स्टेबल करके चलनी। देन उसके बाद देखिए क्या, resources transition to economy. Resources transition कहने का मतलब है कि देखिए क्या है, to an economy that is solely obsessed with growth, rather release more nature's income, protect ecosystem capital from depletion, ठीक है। तो एक तरीके से जो ये अकेला ही क्या है, that is an economy that is not solely obsessed with growth, ठीक है। एक तरीके से पैसे के लिए ही, इकोनॉमिकली ही क्या है, हमें ऑब्सेस्ड नहीं करना, अपने ग्रोथ को लेके ही हमें रिसोर्सेज का यूज नहीं करना, हमें क्या है नेचर्स इनकम एंड प्रोटेक्ट भी करना है अपने इकोसिस्टम को, है ना, कैपिटल फ्रॉम डिप्लेशन, है ना, जो ये आपके कैपिटल से आपका क्या है सिंपली डिप्लेशन जो हो रहा है उसको हमें रोकने की जरूरत है। टेक्नोलॉजिकल ट्रांजिशन की बात है कि हम किस तरीके से पॉल्यूशन इंटेंसिव इकोनॉमिक प्रोडक्शन है, है ना, एनवायरमेंटल फ्रेंडली प्रोसेसेस है, उसको हमें लेके चलना है आगे। तो इस तरीके से हम क्या है, हम अपने, अ, क्या कहते हैं एनवायरनमेंट को हम क्लियर कर सकते हैं। देन उसके बाद कुछ पॉलिटिकल सोशियोलॉजिकल आपके, अ, ट्रांजिशंस भी हो गए, कुछ कम्युनिटी ट्रांजिशंस भी हो गए, तो इन सभी का साथ आना बहुत ज़रूरी है। देन देखिए, देखिए और भी कुछ प्रायोरिटीज एरियाज हैं जिससे हम क्या है अचीव कर सकते हैं सस्टेनेबल को। स्लो डाउन पॉपुलेशन ग्रोथ, किस तरीके से कि अगर हम पॉपुलेशन ग्रोथ को अगर हम स्लो डाउन कर दें, है ना, अ, तो क्या हो सकता है, हम एक तरह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल को हम पूरा कर सकते हैं। This is essential for addressing all the other priorities areas, ठीक है। देन उसके बाद reduce poverty, inequality and third world डेप्ट। थर्ड वर्ल्ड डेप्ट आप समझ सकते हैं, थर्ड वर्ल्ड वही है जो फर्स्ट, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, सॉरी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, सॉरी सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो हुआ था ना, हाँ सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो आपके क्या है, जो आपके रशिया, अमेरिका, अमेरिका और रशिया के बीच में जो भी आपके वो मतलब जो लड़ाई जो चल रही थी, मतलब जापान इनके बीच में जो इन, मतलब इनके साइड रहा वो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री कहलाया, जो इनके साइड रहा, दो आपके क्या है एक गुट थे ना, दो गुट थे, तो जो पहले गुट के साथ रहा वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कंट्री बना, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री बना, जो सेकंड वाले के साथ रहा वो सेकंड वर्ल्ड, और जो दोनों में से किसी के साथ नहीं बना रहा वो थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहलाया। यानी जो थर्ड वर्ल्ड जो डेप्ट है उनका, उसको किस तरीके से कम करना है, यानी हम किस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, तो हम अपने हेल्थ को इम्प्रूव करके कर सकते हैं, लॉन्गेविटी एंड लिटरेसी को इम्प्रूव कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं एम्प्लॉयमेंट, ताकि क्या लोगों के पास पैसे आए तो देन वो अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा सुधार सके। देन उसके बाद क्या है, this is important for curbing the loss of species. क्या है, हमें अपने जो भी लॉस ऑफ स्पीसीज जो हो रहे हैं, यानी हमारे संसाधनों का नुकसान जो हो रहा है, बहुत सारे जो ऑर्गेनिज्म जो लॉस हो रहे हैं उनको हमें रोकना है। एक्सटेंट ऑफ लैंड डिग्रेडेशन को भी हमें रोकना है, यानी जमीन जो हमारा खराब हो रहा है उसको भी हमें बचाना है। देन वाटर पॉल्यूशन से भी रोकना है। मेक एग्रीकल्चर सस्टेनेबल, ठीक है, हमें एग्रीकल्चर को भी सस्टेनेबल बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो सॉइल है, सॉइल इरोजन बढ़ेगा तो हमारे पास फर्टाइल लैंड की कमी हो जाएगी, है ना। And decreasing the harmful agriculture practices, ठीक है, हमें हार्मफुल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस से भी बचना है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या है आपका जो ऑर्गेनिक खेती होती है, है ना, ऑर्गेनिक फार्मिंग होता है, उसको हमें बढ़ावा देना है, ताकि वो क्या है एक तरीके से हार्मफुल एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को हम रोक पाएंगे। देन उसके बाद बहुत सारे इंपॉर्टेंट आपके लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी है ना, उससे हमें बचाना है। देन उसके बाद लैंड डिग्रेडेशन, पॉल्यूशन, वही सिमिलर आपके पॉइंट्स है। देन उसके बाद आप देख सकते हैं प्रोटेक्ट करना हमें फॉरेस्ट को अदर हैबिटेट से, अदर हैबिटेट्स को भी प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। हमें रिफॉरेस्टेशन करना है, यानी दोबारा से जंगल लगाना है, अफॉरेस्टेशन ऑफ वेस्टलैंड से बचाना है, protection of other living resources, ठीक है, बहुत सारे जो लिविंग रिसोर्सेज उनका हमें प्रोटेक्शन करना है, है ना। कैसे, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गए, पार्क हो गए, इन सब, ये सब बना के हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। देन उसके बाद हम कंट्रोल कर सकते हैं ग्रीन हाउस गैसेस को भी कंट्रोल करना है कि इसका रिलीज कम से कम हो ताकि हमारे ओजोन लेयर डिप्लेशन ना हो। देन उसके बाद हमारा जो रिड्यूसिंग एयर पॉल्यूशन है, इससे हमें क्या है, आ, मतलब हमें अपने एयर पॉल्यूशन को रिड्यूस करना है, लैंड डिग्रेडेशन को भी रोकना है, depletion of energy and mineral, फालतू में हमें एनर्जी का वेस्ट नहीं करना, इसे भी हमें ध्यान में रख के चलना है। देन उसके बाद Make water energy use sustainable, ठीक है, हमें अपने पानी और ऊर्जा और, अ, इन्हें क्या है सस्टेनेबल बनाना है। किस तरीके से बना सकते हैं, तो एनर्जी एफिशिएंसी, यानी हमें बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ों का यूज़ करना है जो कि एनर्जी एफिशिएंट हो, यानी कम एनर्जी में ही वो क्या है हमें, अ, ज़्यादा, अ, आउटकम दे सके, ऐसा हमें करना है। क्रिएट, कंजर्व करना है एनर्जी को, डेवलप करना है रिन्यूएबल एनर्जी से, ठीक है, यानी दोबारा से क्या हमें रिन्यू कर सके, है ना, जैसे कि आपका सोलर एनर्जी हो गया, सोलर, अ, क्या कहते हैं पैनल होता है ना, सोलर पैनल लगाते हैं, सोलर हो गया, विंड एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, ठीक है, हाइड्रो एनर्जी हो गया, ये सारी चीज़ों से हम क्या है एक तरीके से हम रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। देन उसके बाद देखिए क्या है, तो इससे आपका सिंपली रिड्यूस होगा एयर पॉल्यूशन, लैंड डिग्रेडेशन रुकेगा। देन उसके बाद आपका यहाँ पे मैंने बताया efficiency of water use, water को किस तरीके से यूज़ करना है इसे भी हमें जानने की कोशिश करनी है, अच्छे से समझना है, प्रोटेक्ट करना है वाटर क्वालिटी को। देन उसके बाद curbing of water pollution, depletion of land degradation same है। देन उसके बाद reducing, reduce waste generation, waste generate होता है, जैसे कूड़े पहाड़ बनते जा रहे हैं हमारे आसपास, तो उससे भी हमें क्या है एक तरीके से वेस्ट मैनेजमेंट लागू करना होगा, इम्प्रूव कर सके कि जो प्रोडक्शन जो होता है ये प्रोसेस है इसका वेस्ट का ट्रीटमेंट हो सके, रिसाइकिल हो सके, है ना, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Reducing air and water pollution and energy mineral and water depletion, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों के लिए ये सारी चीज़ें जरूरी हैं। देन उसके बाद हमें क्या है सस्टेनेबिलिटी टर्म को डिफाइन करना है, तो यहाँ पे आप चाहे तो कर सकते हैं। सस्टेनेबिलिटी अभी मैंने जो टर्म बताया क्या था, है ना, सस्टेनेबिलिटी जो रेफर करता है, अगर मैं लिखूं यहाँ पे लिखना चाहूँ सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी जो है वो आपका क्या है रेफर करता है, refers to a process, process which can be, which can be continued, continued indefinitely without depleting the resources based on which it depends, ठीक है। तो जो भी हमारे जो क्या कहते हैं जिस पे हम डिपेंडेंट हैं, जो इस तरीके से हमें बहुत गंदा लिखा है मैंने, खैर जाने दीजिए, आपको पीछे आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या है ये एक तरीके से प्रोसेस है, एक तरीके से क्या है कंटिन्यूड, जो इन हमारी जो क्या है इनडेफिनेटली हमारे जो हम क्या है एक तरीके से डिप्लेक्ट कर रहे हैं रिसोर्सेज को, तो हमें उसको एक तरीके से मैनेज करके चलना है, है ना, क्योंकि हमारी भाई डिपेंडेंसी ही उस पर है। तो सस्टेनेबिलिटी वो हो गया आपका। देन क्या है, important to uphold the sustainable development is an ideal. तो इसको हमें क्या है कि जैसे कि आपका जो गोल है, हमने जो ह्यूमन सोसाइटी के लिए जो गोल हम अचीव कर रहे हैं ना, आ, किस तरीके से हमें नीड को पूरा करना है सभी के, क्योंकि महात्मा गांधी का भी एक कोट था कि भाई जो हमारे पास जो संसाधन है ना वो हमें क्या है सभी के लिए, ऐसा नहीं है किसी के हमारे पास इतना संसाधन है कि हम सभी को हम बराबर बांट सकते हैं, किसी के लालच की लालच का कोई अंत नहीं होता, किसी लालच को हम फुलफिल नहीं कर सकते संसाधन। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो sustainable development is an ideal कैसे, आपको आंसर पीछे मिल जाएगा, देख लेना आप। देन उसके बाद देखिए क्या है, multi disciplinary nature of the environmental studies की बात करें तो आपके बहुत सारे डिसिप्लिन में आपके किस तरीके से स्टडीज किए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या है, एनवायरनमेंट जो अफेक्ट करता है several ways, for example water we consume, air we breathe, climatic condition हो गया जिसमें हम रह रहे हैं, उसके बाद सराउंडिंग हो गया, है ना। तो एक तरीके से बहुत सारे नेचुरल कंडीशन हो गया, living organism balance and their environment, human many ways personal environment. तो ह्यूमन किस तरीके से इन सभी चीज को टैकल कर सकता है, है ना, इनकी जो जरूरतें हैं उनको क्या है एक तरीके से अपनी स्किल और साइंस की मदद से उसको क्या कर सकता है, आ, बिना किसी तरीके से डिस्टर्ब किए हुए एक तरीके से लाइफ को आगे बढ़ा सकता है, life and life supporting system को चला सकता है। तो उस पर हमें क्या है एक तरीके से समझने की बात है। All these interaction and the environment the whole subject of the environmental study. और ये जितने भी इंटरेक्शन जो है ह्यूमन का एनवायरनमेंट के साथ या किसी ऑर्गेनिज्म का एनवायरनमेंट के साथ, इसका जो होल सब्जेक्ट है उसे जो जिसे हम स्टडी करते हैं उसको क्या कहते हैं, Environmental Studies कह सकते हैं, कहते हैं, ठीक है। तो Environmental Studies तो आप समझ गए होंगे। देन Environmental Studies जो है कंट्रीब्यूट करता है ब्रांच जो है inherit the induce the changes in environment, ठीक है, जो चेंजेस हो रहा है एनवायरनमेंट में उसको उसी को इंड्यूस करता है, ठीक है। अगर चेंजेस नहीं होता तो आज हम Environmental Studies भी नहीं पढ़ते, ठीक है। देन उसके बाद क्या है, बहुत बड़ा डोमेन है इसका, नॉलेज का बहुत बड़ा आपको मिलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हमने सिर्फ क्या है हमने ह्यूमन एंगल से पढ़ लिया है ना, अप्लाइड साइंस, तो आपको कई सारी चीजों से आपको समझने की जरूरत है। यहाँ पे लिखा है from human angle, human angle से आप माने तो क्या है ये जो अप्लाइड साइंस है which is seek all the possible answer to human civilization sustainable to the earth is limited resources, ठीक है। तो इसको क्या है, जो भी ह्यूमन सिविलाइजेशन जो हुआ है, इन, इंसान को क्या है अपने वो जो भी लिमिटेड रिसोर्सेज जो अर्थ पे मौजूद है उन्हीं के साथ रहना पड़ेगा, है ना। तो उसके लिए आंसर्स को ढूंढने कि किस तरीके से भाई लिमिटेड रिसोर्सेज का हम यूज कर सकते हैं। जो भी आपके फिजिकल और बायोलॉजिकल करेक्टर है एनवायरनमेंट में, वो क्या है उसके बारे में हम सिर्फ स्टडी नहीं कर रहे Environmental Studies में, और भी बहुत सारे आपके जैसे कि इकोनॉमिक, सोशल, कल्चरल, है ना, पॉलिटिकल, लीगल एस्पेक्ट्स भी हो गए बहुत सारे एनवायरनमेंट में, है ना, इन सब के बारे में भी हम पढ़ते हैं। आपका क्या हो गया इशूज जैसे हो गया क्लीन और सेफ ड्रिंकिंग वाटर हो गया, क्लीन एंड फ्रेश वाटर हो गया, क्लीन लिविंग कंडीशन हो गया, है ना, प्रोडक्टिव लैंड हो गया, good quality food stuff and sustainable development dealt with the environmental studies. तो ये बहुत सारे आपके डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिनरीज हैं जो कि आपको क्या है, आपको Environmental Science में पढ़ने को मिलता है। उसके बाद आपका क्या है, ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है ये क्या है, की the future of human kind, यानी मानवता के लिए एक तरीके से चाबी की तरह है, है ना। अगर ये चाबी आपके पास होगी तो अभी हम क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर पाएंगे और आने वाले फ्यूचर्स के भी, फ्यूचर जनरेशन का, का भी हम क्या है ख्याल रख पाएंगे। देन जो भी पॉल्यूशन का प्रॉब्लम है, loss of forest, biodiversity, solid waste disposal, इन सबको क्या है हमें टैकल करना होगा। Global Warming, ये सारे जितने भी आपके जो इश्यूज हैं इसको हमें क्या है टैकल करना होगा, अवेयरनेस फैलानी होगी, है ना। यूनाइटेड नेशन में कॉन्फ्रेंस बुलाया जाता है एनवायरमेंटल डेवलपमेंट में। रियो दी जेनेरियो में 1992 में आपका पहला जो वर्ल्ड समिट हुआ था सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, है ना, जोहान्सबर्ग। एंड उसके बाद जोहान्सबर्ग में आपका 2002 में हुआ, जिसमें अटेंशन मिला पीपल्स के around the globe the deterring condition of our environment, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे ऐसे कंडीशन अलग अलग उनका थीम होता है, अलग अलग आपके आ, कितने ये जो आपके समिट्स बुलाए जाते हैं। देन यूनाइटेड नेशन ने भी अडॉप्ट किया 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को, जो कि आके आपके 2015 से चल रहे हैं। कौन कौन से गोल हैं तो यहाँ पे आप देखिए, तो देखिए क्या है, यूनाइटेड नेशन द्वारा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनकी बात हम कर रहे हैं, ठीक है। पहला आपका हो गया नो पॉवर्टी, जीरो हंगर, है ना, यानी कोई भी व्यक्ति पॉवर्टी में ना हो, जीरो हंगर, कोई भी इंसान भूखा ना रहे, गुड हेल्थ यानी आप सबको क्या अच्छा स्वास्थ्य मिल सके, अच्छा स्वास्थ्य सुविधा मिल सके, अच्छे से सब रह सके। देन क्वालिटी एजुकेशन यानी सब क्या, सारे लोग क्या हो, पढ़े लिखे हो, एजुकेशन सबको मिल पाए प्रॉपर। जेंडर इक्वालिटी, ठीक है, कोई भी ऐसा व्यक्ति ना हो मेल फीमेल या फिर होमोसेक्सुअल जो कम्युनिटीज हैं उनमें क्या करे, डिस्क्रिमिनेशन करे, ऐसा ना होना चाहिए। देन उसके बाद क्लीन वाटर और सैनिटेशन की बात करें, है ना, जैसे कि टॉयलेट वगैरह, बाथरूम वगैरह कोई खुले में शौच ना करे, ये इन सब चीज़ों के बारे में उन्होंने गोल सेटअप कर रखा है। हम बात करें अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी की बात करें तो इसमें भी आपका क्या है, अफोर्डेबल यानी सस्ते में या और साफ ऊर्जा क्या है प्रोड्यूस की जा सके, तो उस पर भी क्या है आपके यूनाइटेड नेशन ने सस्टेनेबल गोल सेट कर रखे। Decent work and economic growth, ठीक है, किस तरीके से हम डिसेंट वर्क से इकोनॉमिक ग्रोथ कर सकते हैं। देन उसके बाद इंडस्ट्रीज, इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं हम। उसके बाद रिड्यूस इनइक्वालिटीज यानी जो भी आपके असमानताएं हैं आपको पूरी दुनिया में जो मिलती है, गरीबी, अमीरी, जि, जिस भी तरीके से असमानताएं मिल रही है, इनइक्वालिटीज मिल रही है, उसको हमें क्या है खत्म करने की जरूरत है। देन उसके बाद सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज भी बनाने की जरूरत है। Then responsible consumption and production भी हमें जरूरत है, यानी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है जो हम कंजप्शन कर रहे हैं और प्रोडक्शन कर रहे हैं उस भी की, उसके साथ हमारी क्या होनी चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए। देन उसके बाद क्लाइमेट एक्शन जो है उसके, उसके लिए भी हमें क्या है काम करने की जरूरत है। लाइफ बिलो वाटर, ठीक है, अ, पानी के नीचे जो आपके जीवन है उनके लिए भी हमें सोचना होगा। लाइफ ऑन लैंड यानी जो लैंड पे, लिथोस्फीयर पे आपके जो लाइफ प्रेजेंट है उनके बारे में, जानवरों के बारे में सोचना होगा। पीस स्थापित करना है, है ना, शांति, जस्टिस, न्याय एंड स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन हमें डेवलप करने की जरूरत है ताकि लोगों को क्या है एक तरीके से इन सभी चीज़ों का फ़ायदा हो सके। देन उसके बाद पार्टनरशिप फॉर द गोल्स, और कई सारे पार्टनरशिप भी इन सारे गोल को अचीव करने के लिए क्या है यूनाइटेड नेशंस करती रहती है टाइम टू टाइम। देन उसके बाद आपको मालूम होगा जो इंडिया है, आपका मालूम नहीं है तो मैं बता ही दे रहा हूँ। देखिए क्या है, इंडिया में आपको वेरियस रिसोर्सेज मिल जाएंगे, है ना, वेरियस रिसोर्सेज फॉर पीपल। आपका जो सिर्फ कितना 1.7 मिलियन जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है डिस्क्राइब है, जो कि नेम्ड है ग्लोबली, यानी पूरी दुनिया में जिन जिन स्पीसीज को हम जानते हैं, ऑर्गेनिज्म को जानते हैं, वो 1.7 मिलियन ही है। एंड बहुत से ऐसे हैं जिन्हें हमें जानना है और डिस्क्राइब करना है, ठीक है। तो attempt are made to conserve that ex situ. Ex situ क्या होता है? आउटसाइड देयर नेचुरल हैबिटेट, यानी नेचुरल हैबिटेट से जो बाहर होते हैं उन्हें एक्स सिटू कहते हैं। एंड उसके बाद आपका जो इन सिटू है, यहाँ पे कहाँ पे लिखा है, इन सिटू है, in their natural habitat situation, यानी नेचुरल हैबिटेट के जो अंदर रहते हैं उन्हें इन सिटू कहते हैं। एक्स सिटू कंजर्वेशन हम यूनिट 8 में पढ़ेंगे। Destruction of habitats, over use of energy resources, environmental pollution and found to be responsible for the loss of a large number of life forms, ठीक है। तो ये सारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है इनको भी हमें सेट करना है, किस तरीके से लॉस जो हो रहा है इन चीज़ों का, इनको हमें समझना है। देन उसके बाद fear that a large proportion the life on earth and may wipe down the near future, ठीक है। अगर हमें क्या है, एक तरीके से लोगों में लार्ज पॉपुलेशन में डर बना पड़ा है एक तरीके से, proportion of life, proportion of life on earth may get wipe near the future, एक समय होगा कि पूरा ये साफ हो जाएगा, है ना, अर्थ के अंदर जो भी जो लोग रह रहे हैं। देन उसके बाद देखिए ज़्यादा बचा नहीं हमारा, देखिए फटाफट हमें कंप्लीट करना है, तो हमें ज़्यादा एक्सटेंसिवली कवर नहीं करना हर चीज़ को। देखिए क्या इंपॉर्टेंस ऑफ Environmental Studies, तो ये देख लिया, ऐसा समझ लिया कि जो एनवायरमेंटल आपके जो इशूज हो गए, है ना, इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस हो गए, ये क्या है एनवायरमेंटल इश्यूज आपके इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में। पहले तो लोग इन पे ज़्यादा केयर भी नहीं करते थे, लेकिन जिस तरीके से हमारे यहाँ जो आपदाएं आ रही हैं, Natural Climates आ रही हैं, इससे क्या है लोगों में एक तरीके से इंटरेक्शन देखने को मिल रहा है। जैसे कि आपका Global Warming हो गया, क्लाइमेट चेंज हो गया, ozone layer depletion, acid rain, marine pollution, loss biodiversity, ये सारे आपके नेशनल इशूज तो होते हैं, साथ साथ ग्लोबल इशूज भी बन जाते हैं। इन्हें टैकल करने की जरूरत है। ऐसा नहीं कि हम एक अकेला कोई कंट्री लगे इस चीज़ को टैकल करने में, तो ये ऐसा पॉसिबल नहीं है कि एक अकेला कंट्री से कर पाएगा। इसकी, इसके लिए सभी का साथ जरूरत है, सभी का साथ सबका विकास, है ना, जैसे कि हमारी सरकार का नारा भी है सबका साथ सबका विकास। तो बिल्कुल नेशनल एफर्ट और क्या है साथ में जो लोकल कॉपरेशन है उनके द्वारा ही हम इन्हें क्या है इन गोल को अचीव कर सकते हैं। देन उसके बाद किस तरीके से ये जो एमरजेंस ऑफ प्रॉब्लम क्या है, wake of modernisation and development, जिस तरीके से मॉडर्नाइजेशन हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, है ना, तो वो भी किस तरीके से नुकसान पहुंचाए। देखिए क्या है development of modern period birth to the industrialisation, जिस तरीके से इंडस्ट्रियलाइजेशन का जन्म हुआ, अर्बनाइजेशन का जन्म हुआ, मॉडर्न ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, है ना, जो भी आपके ट्रक बसेस वगैरह जो पेट्रोल डीजल से चलने वाली गाड़ियां हो गई, एग्रीकल्चर हाउसिंग, किस तरीके से इंपैक्ट डाल रहे हैं हमारे एनवायरनमेंट में, वो सब आप जानते हैं। ये सब वेस्ट द्वारा डेवलप किया गया। सिंपली अगर हम बात करें, ये जो आपके ब्रिटेन हो गए, अमेरिका हो गया, ये सारे जितने वेस्टर्न जो हम जैसे कहते हैं डेवलप कंट्रीज, उनके द्वारा ही किया गया है। देन उसके बाद क्या है ये ignorance of environmental impact on activities. जब इन्होंने ये सारी चीज़ों को डेवलप कराया, इन्होंने इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन, मॉडर्न ट्रांसपोर्टेशन, इन सब का जन्म दिया, तो ये एक तरीके से उन्होंने ये नहीं सोचा कि इसके हार्मफुल क्या क्या इंपैक्ट हो सकते हैं, इनके बारे में नहीं सोचा, ठीक है। Evidently such the path is neither practical and not desirable, ठीक है, ये ना प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकेबल था और ना डिजायरेबल था। Developing world now faces the challenges of developing without environmental degradation. अब जब फेसेस कर रहे हैं बहुत सारे जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, सिंपली अगर मैं बात करूं, इंडिया क्या है आपका डेवलपिंग कंट्री है, चाइना क्या है, चाइना हो गया, इंडिया हो गया, ये सारे डेवलपिंग नेशन में आ गए। क्या है डेवलपिंग, ठीक है। आपको ये भी मालूम होगा कि ये जो जीरो कार्बन वाला जो रेस है, जीरो कार्बन बोला गया कि हम 2070 तक क्या है कार्बन का जो जनरे नेट कार्बन जो है, नेट कार्बन जनरेशन जो है हम जीरो कर देंगे, ये टारगेट सेट करा है इंडिया द्वारा, ठीक है। लेकिन आपको मैं बात बता दूं, जितना भी जो पहले से ये जो कार्बन जो जनरेट कर दिया गया है, आ, क्या कहते हैं, पहले यहाँ पे लिख देते हैं जनरेशन जीरो, ठीक है, नेट कार्बन जीरो का टारगेट 2070 तक किया है। अब बहुत सारे कंट्रीज में जैसे कि अमेरिका हो गया और भी वेस्टर्न कंट्रीज हो गए, इन्होंने 2060 तक का टाइम लिया। तो अगर हम इनसे कंपैरिजन करें, इंडिया का इनसे कंपैरिजन करें, तो ये मैंने क्या लिख दिया, हाँ ठीक है, तो ये आपका क्या कहते हैं, आ, बहुत ही ज़्यादा आपका इंडिया का बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली ये लिया गया फैसला है ना, क्योंकि दो हज़ार सात सत्तर तक करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल टास्क का लगता है। लेकिन फिर भी इंडिया का यहाँ पे जो आपका आप देखेंगे जो इसके पीछे काम करे काफ़ी ज़्यादा आपका सह-, सराहना करने वाली बात है। लेकिन जो अमेरिका हो गया, ब्रिटेन हो गया, ये ऐसे कंट्री है जो कि पहले से ये बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुके हैं अपने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के कारण, ठीक है। उन्होंने जितनी गंदगी थी फैला दी, बाकी जो बोझ जो आता है एक तरीके से आप देखोगे वो डेवलपिंग नेशन पे ही आता है, है ना। इंडिया जैसी कंट्री, चाइना जैसी कंट्रियों पे ही आपको बोझ, क्योंकि अभी तो विकास भी नहीं किया। और भी बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जो कि अभी अभी क्या है अंडर डेवलप है। देन हम बात करेंगे एक्सप्लोजिव इंक्रीज इन पॉपुलेशन, किस तरीके से एक्सप्लोजिव तरीके से क्या है एक्सप्लोजन हो रहा है हमारे पॉपुलेशन का। वर्ल्ड सेंसस जो रिफ्लेक्ट करती है कि वन, ये क्या लिखा है, one in every seven person in this planet in India, क्या है कि इसमें वर्ल्ड सेंसस रिफ्लेक्ट करता है क्या, यानी पूरी दुनिया में क्या है कि सात आदमी में से एक आदमी आपका क्या है इंडिया से बिलोंग करता है। सोच लीजिए कि कितना ज्यादा पॉपुलेशन है हमारे इंडिया की बात करें हम, एविडेंटली 16% जो पॉपुलेशन है वर्ल्ड की वो सिर्फ 2.4% लैंड एरिया ऑक्यूपाई कर रखा है, यानी जो हम एरिया जितने एरिया में रह रहे हैं और हमारा पॉपुलेशन इससे कई टाइम्स ज़्यादा है, ठीक है। तो एक तरीके से क्या है ये हमारे प्रोपोर्शन को बिगाड़ रहा है, है ना। हमारे पॉपुल क्या है जो हमारे पॉपुलेशन एंड जो लैंड है हमारे पास, लैंड एरिया है, उसके क्या है प्रोपोर्शन को बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है। तो हमारे पास देखिए हम लैंड एरिया नहीं बढ़ा सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम पॉपुलेशन को जरूर कंट्रोल कर सकते हैं, तो उसे हमें कंट्रोल करने की जरूरत है। देन उसके बाद नेचुरल रिसोर्सेज हो गए इंक्लूडिंग लैंड, है ना, इस पर हैवी प्रेशर जनरेट हो रहा है। ये जो मैंने अभी बता बताया भी था आपको, एट बिलियन पीपल हमारे पूरे वर्ल्ड में आ, लोग हो चुके हैं अब, है ना। तो ये क्या है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारे क्या है नेचुरल रिसोर्सेज पे प्रेशर बना रहा है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इससे बहुत सारी चीज़ें हैं इम्पैक्ट करती है, इनका क्या कहते हैं, बहुत सारे लोगों को बेनिफिट्स नहीं मिल पाती है, इनइक्वालिटीज भी इसी कारण आ, होती है। देन उसके बाद क्या है, हमें क्या है जरूरत है कि हमें इसके लिए एफिशिएंट मैनेजमेंट है नेचुरल रिसोर्सेज के लिए, है ना, उसको हमें लाने की जरूरत है। देन उसके बाद need for alternative resources, sorry alternative solution, किस तरीके से हम अल्टरनेटिव सॉल्यूशन ला सकते हैं। तो जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, फाइंड अल्टरनेटिव पाथ, क्या है डेवलपिंग कंट्रीज क्या है अल्टरनेटिव पाथ को ढूंढ सकती है डेवलपमेंटल गोल्स के। ऐसा नहीं है कि वो industrialisation, globalisation, urbanisation based economy पे ही हो, वो कुछ और भी आइडियाज को खोज सकती है जिससे कि वो अपने क्या कहते हैं कंट्री को डेवलप कर सके, एक ऐसा कंट्री जो कि सस्टेनेबली डेवलप हो, है ना, किसी भी तरह रिसोर्सेज पे ज़्यादा प्रेशर ना हो, कुछ इस तरीके से वो अपने गोल्स को कर सकती है आइडेंटिफाई। देन उसके बाद distinct from the development world the manner, ठीक है, पूरी दुनिया से अलग हो, है ना, इस तरीके से किया जा सकता है। वेस्टफुल कंजप्शन, है ना, नेचुरल रिसोर्सेज का अवॉइड कर सकती है। देन उसके बाद need the wise planning and development, resources withdrawal process में use the products that all the synchronized with, uh, uh, with the ecological cycles in plane of development. Our actions uh, should be planned for our sustenance and environmental development, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, हमें समझदारी से क्या है अपने संसाधनों का, रिसोर्सेज का यूज़ करना है, ठीक है, क्योंकि भाई आज ना कल अब भले ही हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट चिल्ला ले जितना ही, बट सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी एक समय तक ही काम करेगा, ठीक है। ऐसा एक वक्त आएगा कि हम पूरे रिसोर्सेज को तबाह कर चुके होंगे और किसी के पास रिसोर्सेज नहीं होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करना है ex situ and in situ, है ना। तो यहाँ पे, यहाँ पे आप ज़्यादा दूर नहीं जाइए, यहाँ पे एक्स सीटू और इन सीटू मैंने यहाँ पे बताया था ना, यहाँ पे, तो यहाँ पे है ना एक्स सीटू जो आउटसाइड the air environment हो गया, इन सीटू आपका ये हो गया, तो यहाँ से यहाँ तक आप डिस्क्राइब कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया इसका, ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं करूंगा मैं। देन उसके बाद देखिए क्या है, यहाँ पे लिखा है what should be kept in mind planning for alternative solution in developing country the sustenance of environment and development, ठीक है। तो क्या क्या होना चाहिए आप सोच लीजिए, क्या क्या प्लानिंग कर सकते हो आप, अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस निकाल सकते हो कि कंट्री, डेवलपिंग कंट्रीज जो है, जो अभी पूरी तरह से डेवलप नहीं हुई है, वो क्या कर सके, सस्टेन कर सके अपने एनवायरनमेंट को, है ना, और डेवलप भी कर सके। तो आप बताइएगा इसको प्लानिंग किस तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा तो पड़ा है कि हमें Need for wise planning for development, है ना, अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस निकालने की बात की गई है, तो यहाँ से आप यहाँ तक भी आंसर लिख सकते हैं, लेकिन आप अपने मन से भी यहाँ पे अपनी आइडिया को भी शेयर करिए यहाँ पे। देन उसके बाद टर्मिनल क्वेश्चन है, टर्मिनल क्वेश्चन में आपको एनवायरनमेंट को डिफाइन करना है, आपको पहले ही लाइन में आपको मिल गया था। देन आप नीचे देखेंगे तो आपको इसका आंसर मिल भी जाएगा, टर्मिनल क्वेश्चन का आंसर है यहाँ पे। एनालाइज करना है human environment relationship over time and space, ठीक है, आसान है। डिस्क्राइब करना है in detail priority areas required for achieving sustainable development, ठीक है, किस तरीके से प्रायोरिटीज एरियाज जो हैं जिससे हम क्या है अचीव कर सके सस्टेनेबल डेवलपमेंट को, उसे हमें डिस्क्राइब करना है। देन उसके बाद एक्सप्लेन करना है डिटेल में इंपॉर्टेंस ऑफ Environmental Studies को के बारे में, ठीक है, कि हमारे हम जो पढ़ रहे हैं Environmental Studies Our Environment के बारे में, क्या इनका इंपॉर्टेंस है, क्यों हमारे लिए जरूरी है ये, तो ये पढ़ना समझना बहुत जरूरी है। देन उसके बाद यूनिट टू जो हमारा नेक्स्ट होने वाला है, आपको मैं बता दूं ये चैप्टर हमारा खत्म हो गया है, यूनिट टू हमारा इकोसिस्टम रहने वाला है, तो देन हम इकोसिस्टम पढ़ेंगे उसके बाद। आई होप सो आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। हमने एक ही क्लास में, इसे एक ही लेक्चर में इस पूरी की पूरी वीडियो को कंप्लीट कर दिया। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी videos की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। और क्वेरी के लिए आप हमारे कमेंट सेक्शन में लिख के भेज सकते हैं। देन उसके बाद आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि ये सभी स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है, चाहे कॉमर्स बैकग्राउंड के, साइंस बैकग्राउंड के, आर्ट्स बैकग्राउंड के, ठीक है, उन सभी के लिए इम्पैक्टफुल एक तरीके से इंपॉर्टेंट है ये। तो वीडियो शेयर करिए, ठीक है। इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपको, तब तक के लिए बाय।